हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। इसमें आज हम करेंगे प्रतिशत। प्रतिशत की ये हमारी पहली क्लास होगी। प्रतिशत की सीरीज में हम बेसिक से लेकर हाई लेवल तक के क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि चौंतीस का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा। हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है चौंतीस का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा। हम क्या करेंगे, जो जो क्वेश्चन में बोला है उसके हिसाब से चलेंगे। देखिए क्या कहता है, हमें दिया है चौंतीस का दिया है, का का मतलब क्या होता है गुणा, आगे दिया है पंद्रह और प्रतिशत को हटा के नीचे क्या लगा देंगे, सौ लगा देंगे। चलिए इसको कट करते हैं, पाँच से कट किया तीन, ये जाएगा बीस पर। अगर इसे दो से कट करें दस और ये सत्रह पर, सत्रह और तीन की मल्टीप्लाई कितनी होगी, इक्यावन होगी और नीचे हमारे पास क्या है, दस है। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, पाँच पॉइंट वन जीरो हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन बी है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि 348 का छियासठ सही दो बटा तीन प्रतिशत कितना होगा। हमें निकालना है 348 का छियासठ सही दो बटा तीन प्रतिशत। वही सेम प्रोसीजर क्या करेंगे, 348 का का मतलब गुणा छियासठ सही दो बटा तीन को अगर सोल्व करें तो क्या होगा, तीन की मल्टीप्लाई छः से करेंगे, छः तिया अठारह, असल एक छः तिया अठारह और एक उन्नीस, प्लस में दो डिवाइडेड बाई थ्री परसेंट। ये हमारा आगे क्या आएगा, ये आएगा दो सौ बटा तीन प्रतिशत। अगर इस प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या लिखेंगे, दो सौ बटा तीन और गुणा में सौ। ये दो जीरो अगर कट कर दें तो हमारे पास क्या आएगा, दो बटा तीन। तो हम इसको सिंपल सोल्व करके क्या लिख लेंगे, दो बटा तीन। तो यहाँ लिख देंगे दो बटा तीन। तीन से अगर इसे कट किया तो एक आएगा, तीन एकम तीन और तीन छिका अठारह। एक सौ सोलह की मल्टीप्लाई अगर दो से करेंगे तो कितना आएगा, दो छिका बारह, एक, दो एकम दो और एक तीन, दो एकम दो, दो सौ बत्तीस। ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा, जो कि ऑप्शन ए राइट आंसर है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कहता है कि यदि ए के पाँच परसेंट का मान दस है तो ए का मान कितना होगा। हमें दे रखा है ए के पाँच परसेंट का मान जो कि कितना है, दस है। तो हमें ज्ञात क्या करना है कि ए का मान क्या होगा। हमें दे रखा है ए का पाँच प्रतिशत वो क्या है, दस है, और हमें निकालना क्या है ए, यानी हमें निकालना है ए का सौ प्रतिशत। तो हमारे पास वैल्यू क्या है, पाँच प्रतिशत की वैल्यू दस है। तो अगर हम सौ प्रतिशत की निकालेंगे तो मैं पाँच को कितने से मल्टीप्लाई कर दूं, अगर मैं पाँच को बीस से मल्टीप्लाई करूँगा तो बीस पाँच कितना होगा मेरा, सौ प्रतिशत। तो हमें सौ प्रतिशत की वैल्यू निकालनी है। इस तरफ मैंने बीस से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ भी मैं क्या कर दूँगा, बीस से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो मेरा कितना आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। यानी कि मेरी ए की वैल्यू कितनी आ गई, दो सौ आ गई, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number चार आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कहता है कि 2.5 लाख 20 लाख का कितना प्रतिशत है। 2.5 लाख 20 लाख का कितना प्रतिशत है, ये हमें निकालना है। इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि जिस भी टर्म के साथ का लगा है, जिस भी टर्म के साथ है का लगा है उसे हम नीचे लिखते हैं और जो दूसरी टर्म है उसे हम ऊपर लिखते हैं। तो हम क्या करेंगे, 2.5 डिवाइडेड बाई 20 लाख, दोनों में लाख है तो लाख हम नहीं लिखेंगे, और प्रतिशत निकालना है तो क्या कर देंगे, 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हमें क्या दिया है, हमें दिया है 2.5, तो इसके पॉइंट हटाकर हम क्या कर देंगे, नीचे 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 0 से 0 कैंसिल, तो ऊपर वाला 100 कट जाएगा। 2 से अगर 25 को काटें तो कितना आएगा, 12.5 आएगा। और आगे हमारे पास क्या था, लाख। तो अब ऑप्शन देख लीजिए कि आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि उस संख्या का 40% क्या होगा जिसका 200% 90 है। कोई संख्या दे रखी है हमें जिसका 200% क्या दे रखा है, 90 दे रखा है, और हमें निकालना है संख्या का 40%। सबसे पहले हमें संख्या निकालनी होगी, और संख्या हमारी क्या होती है, संख्या कोई भी संख्या हमारे अपने आप में क्या पूर्ण संख्या वो 100% होती है। अगर 200% की वैल्यू 90 दे रखी है तो अगर मैं 100% की वैल्यू कैसे निकालूंगा, इस 200 को मैं 2 से डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, 100%। अगर यहाँ 2 से डिवाइड किया तो मैं यहाँ भी क्या कर दूंगा, 2 से डिवाइड, तो मेरा 100% की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 90 को 2 से डिवाइड किया तो 45 आ जाएगी। ये क्या आ गई मेरी 100% की वैल्यू। अब मुझे क्या निकालना है, इस संख्या का 40% निकालना है। यानी मेरे पास संख्या क्या आ गई 45, और इसका 40% का का मतलब गुणा 40% यानी 40 बटा सौ। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर दूं, 5 से अगर काटा तो 9 और ये पाँच दूनी दस, दो से अगर काटा तो 2 और 9 और 2 की मल्टीप्लाई कितनी आ जाएगी मेरी 18। यानी कि मेरी जो संख्या 45 है उसका 40% कितना होगा, 18 होगा, जो कि ऑप्शन बी है। I hope आपको समझ आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कहता है, यदि 20 किसी संख्या का 25 प्रतिशत है तो उस संख्या का 40 प्रतिशत कितना होगा। यानी हमें कोई संख्या का 25 प्रतिशत दे रखा है, यानी 25 प्रतिशत कोई संख्या है उसकी वैल्यू कितनी दे रखी है हमें 20 दे रखी है, और निकालना क्या है उसका 40 प्रतिशत निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें पूरी वैल्यू निकाल लेते हैं, यानी कि 100 प्रतिशत निकाल लेते हैं। तो हमें 25 प्रतिशत की वैल्यू दी है, इसे मैं चार से मल्टीप्लाई करूँ तो पच्चीस का मेरा कितना होगा, सौ होगा। यानी कि मेरी सौ प्रतिशत की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इस तरफ भी मैं क्या कर दूंगा, चार से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो बीस चौका अस्सी। ये क्या आ गई मेरी सौ प्रतिशत की वैल्यू आ गई। अब मुझे क्या निकालना है, इसका चालीस प्रतिशत निकालना है, यानी कि मेरी संख्या क्या है, अस्सी है, इसका चालीस प्रतिशत कैसे निकालूंगा, चालीस बटा सौ से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गई, आठ और चार की अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा कितना आएगा, थर्टी टू आएगा, जो कि मेरा आंसर है और ऑप्शन बी करेक्ट है। I hope समझ आया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number seven आपकी स्क्रीन पर। यदि 450 में से आम में से 30 परसेंट खराब हैं तो कितने आम अच्छी स्थिति में हैं। हमें क्या दे रखा है, टोटल आम दे रखे हैं, कितने हैं टोटल आम है, टोटल आम हमें दे रखे हैं 450 और हमें क्या दे रखा है कि 30 परसेंट आम खराब है। हमारे पास जो टोटल की वैल्यू होती है वो क्या होती है, वो होती है सौ प्रतिशत। अगर इसमें से खराब आम मैं निकाल दूं जो कि कितने हैं, तीस प्रतिशत, तो मेरे पास है जो सही आम हैं, अच्छी स्थिति के आम हैं, वो आ जाएंगे, तो वो कितने आएंगे, सत्तर प्रतिशत। अब हमें क्या दे रखा है, हमें टोटल आम दे रखे हैं और हमें क्या निकालना है, जो अच्छी स्थिति में आम है उनकी संख्या निकालनी है। तो टोटल आम मेरे पास चार सौ पचास हैं और अच्छी स्थिति में क्या है, केवल सत्तर परसेंट है, यानी मेरे को क्या निकालना है, चार सौ पचास का सत्तर प्रतिशत। तो मैं क्या करूँगा, गुणा कर दूंगा सत्तर और प्रतिशत का नीचे क्या लगा दूंगा, सौ लगा दूंगा। एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, पैंतालीस की और सात की मल्टीप्लाई कितनी आएगी, सात पाँच पैंतीस अंसल तीन, सात चौके अट्ठाईस और तीन इकतीस, यानी कि तीन सौ पंद्रह। तो मेरे जो अच्छी स्थिति के आम हैं वो कितने हैं, तीन सौ पंद्रह हैं, जो कि ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कहता है, यदि एक विद्यालय के विद्यार्थियों में सत्तर प्रतिशत लड़के हैं तथा पाँच सौ चार लड़कियां हैं तो लड़कों की संख्या बताइए। हमें दे रखे हैं लड़के, लड़के कितने हैं, लड़के हैं सत्तर प्रतिशत, ठीक है। दूसरा हमें दे रखा है लड़कियां, लड़कियाँ कितनी दे रखी हैं, लड़कियों की संख्या दे रखी है पाँच सौ चार। तो हमें क्या निकालना है, लड़कों की संख्या निकालनी है। अब पूरी अगर मैं क्लास की बात करूँ तो पूरी क्लास की वैल्यू कितनी होगी, सौ प्रतिशत। उसमें से अगर मैं लड़के माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएंगी, लड़कियां आ जाएंगी। और लड़के मेरे पास कितने हैं, सत्तर प्रतिशत। तो मेरे पास लड़कियां कितनी आ जाएंगी, तीस प्रतिशत। तो तीस प्रतिशत मेरे पास क्या आ गई, लड़कियां। और लड़कियों की संख्या मेरे को दे रखी है, यानी कि तीस प्रतिशत की वैल्यू मुझे दे रखी है, वो कितनी है, पाँच सौ चार है। तो मैं मुझे निकालना क्या है, मुझे सत्तर प्रतिशत की वैल्यू निकालनी है। तो पहले मैं क्या करूँगा, एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूंगा। एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूंगा तो क्या आएगा मेरा, पाँच सौ चार को तीस से डिवाइड कर दूंगा। अब मुझे क्या निकालना है, लड़कों की संख्या यानी सत्तर प्रतिशत की वैल्यू। तो सत्तर प्रतिशत की वैल्यू अगर मैं निकालूंगा तो गुणा सत्तर प्रतिशत, तो मेरा क्या आएगा, जीरो से जीरो, तीन से अगर मैं काटा तो तीन एकम तीन बचा दो, तीन छी का अठारह, तीन आठे चौबीस। तो मेरा कितना आ गया, एक सौ अड़सठ इंटू सेवन, एक सौ अड़सठ इंटू सेवन कितना आएगा, सात आठ छप्पन, पाँच सात छः बयालीस और पाँच सैंतालीस का सात असल चार, सात एकम सात और चार ग्यारह, यानी कि मेरे टोटल लड़के कितने आ गए, ग्यारह सौ छिहत्तर, जो कि ऑप्शन बी राइट है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन क्या कहता है, एक परीक्षा में चालीस प्रतिशत छात्र अनुत्तीर्ण हुए। यदि अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या दो सौ चालीस है तो परीक्षा में भाग लेने वाले छात्रों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। हमें दे रखा है अनुत्तीर्ण छात्र, अनुत्तीर्ण छात्र कितने दे रखे हैं, चालीस प्रतिशत, और इनकी संख्या भी हमें दे रखी है, कितनी दे रखी है, दो सौ चालीस, यानी कि हमें चालीस प्रतिशत की वैल्यू दे रखी है, कितनी है, दो सौ चालीस है। और हमें निकालना क्या है, छात्रों की कुल संख्या यानी कि सौ प्रतिशत की वैल्यू निकालनी है। तो चालीस प्रतिशत की वैल्यू कितनी है, दो सौ चालीस। अगर मैं एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूं तो कैसे निकालूंगा, दो सौ चालीस डिवाइड बाई चालीस, और मुझे निकालनी क्या है, सौ प्रतिशत की वैल्यू, तो मैं क्या कर दूंगा, सौ से मल्टीप्लाई कर दूंगा। जीरो से जीरो, चार से काटा छः, और छः की मल्टीप्लाई अगर सौ से करेंगे तो कितना आ जाएगा, छः सौ। यानी कि मेरी क्लास के अंदर कुल कितने स्टूडेंट हैं वो हैं छः सौ, जो कि ऑप्शन सी राइट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, यदि ए की आय बी की आय से 25 प्रतिशत कम है तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत है अधिक है। इसे हम दो तरीके से कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। पहला तरीका हमें क्या दे रखा है कि ए की आय बी की आय से 25 प्रतिशत कम है, यानी एक तरफ मैं ए लिख लेता हूँ और दूसरी तरफ है बी। अगर मैं बी की आय 100 मानूँ तो मेरी ए की आय कितनी है, 25 प्रतिशत कम है, और 100 का 25 प्रतिशत अगर कम करूँ तो मेरी कितनी आ गई, पिचहत्तर आ गई। अब ये मुझे कह रहा है कि बी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत अधिक है। मेरी ए की आय पिचहत्तर है और बी की 100 है, तो कितना अधिक है, 25 अधिक है। ठीक है, तो मुझे प्रतिशत में ज्ञात करना है, तो 25 अधिक है कितने में से, ए से अधिक है, जिससे अधिक है उसे क्या लिख देंगे, नीचे लिख देंगे। बी की आय 25 अधिक है किससे, पिचहत्तर से, तो प्रतिशत निकालने के लिए गुणा 100, तो 25 से अगर काटा तो 25 या पिचहत्तर, और सौ बटा तीन मेरा क्या होगा, तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से देखते हैं। हमें क्या दिया है, 25 प्रतिशत। सबसे पहले इसे क्या करेंगे, इस प्रतिशत को हटाएंगे तो क्या करेंगे, नीचे 100 लगा देंगे। इसे अगर मैं काटूं तो कितना आएगा मेरा, एक बटा चार। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि ए की आय बी की आय से 25 प्रतिशत कम है, यानी कि अगर मेरी बी की आय 4 है तो ए की आय कितनी होगी, 4 से 1 कम, यानी कि कितनी होगी, तीन बटा चार। ये तो मेरी है ए की आय और ये क्या है, बी की आय। ठीक है, अब ये कह रहा है कि बी की आय ए से कितना अधिक है। बी की आय है 4 और ए की आय है 3, यानी कि मेरी ए की आय 3 है और बी की 4 है, तो बी की आय कितनी ज़्यादा है ए से, एक ज़्यादा है, कितने से, 3 से ही एक ज़्यादा है, तो डिवाइडेड बाय 3, और प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, गुणा में 100। अगर 3 से इसे काटा तो मेरा क्या आएगा, तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत। जो भी तरीका आपको सही लगा उसे कर लेना, दोनों ही कंडीशन में आंसर सेम आएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या कहता है कि 7 किलोग्राम का कितना प्रतिशत 28 ग्राम है। हमें निकालना है कि 7 किलोग्राम का कितना प्रतिशत है, 28 ग्राम है। सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, 7 किलोग्राम। 7 किलोग्राम को क्या करेंगे, हमें ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो क्या कर देंगे, 7 की मल्टीप्लाई 1000 से कर देंगे। ये हमारा क्या आ गया, ग्राम आ गया। ठीक है, यानी कि हमारे पास क्या आ गया, 7000 ग्राम। 7000 ग्राम का कितना प्रतिशत 28 ग्राम है। मैं मान लेता हूँ कि 7000 का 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 मतलब गुणा एक्स प्रतिशत, यानी कि एक्स बटा सौ कितना है मेरा अट्ठाईस है। अगर मैं एक्स की वैल्यू निकालूं, ये सौ मेरा भाग में इस तरफ जाएगा तो कितना हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा, यानी अट्ठाईस गुणा सौ, और ये सात हज़ार मेरा गुणा में है तो नीचे आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा सात हज़ार, और इस तरफ मेरे पास क्या बचेगा, एक्स बचेगा। चलिए देखते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, मेरे पास क्या बच गया सत्तर। अगर मैं सात से काटूं तो नीचे आएगा दस और ऊपर क्या आएगा चार, तो मेरा क्या आ गया चार बटा दस। अगर मैं इसे सोल्व करूं तो कितना आएगा जीरो पॉइंट चार जीरो, जो कि क्या है मेरा आंसर है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, यदि ए का सोलह प्रतिशत बराबर है बी का आठ प्रतिशत तो ए का चालीस प्रतिशत कितना होगा। हमें दे रखा है ए का सोलह प्रतिशत बराबर किसके है, बी का आठ प्रतिशत, और हमें निकालना है ए का चालीस प्रतिशत। तो इसे हम दो तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे कि हमें जो सोलह दे रखा है इसे मैं चार से डिवाइड कर दूँ और इसे भी मैं चार से डिवाइड कर दूँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अगर चार से डिवाइड किया तो मेरे पास कितना आया, मेरे पास आया ए का चार प्रतिशत बराबर किसके होगा, बी का। दो से इसे डिवाइड, चार से डिवाइड किया तो मेरा क्या आएगा दो प्रतिशत। अब मुझे क्या निकालना है, ए का चालीस प्रतिशत। मेरे पास चार प्रतिशत है, अगर मैं इसे दस से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा कितना हो जाएगा, चालीस प्रतिशत हो जाएगा। किसका, ए का, बराबर किसके होगा, बी का। अगर इस तरफ दस से मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ भी क्या कर देंगे, दस से मल्टीप्लाई, तो क्या आ जाएगा बी का बीस प्रतिशत। यही हमें निकालना था कि अगर ए का चालीस प्रतिशत किसके बराबर है, बी का बीस प्रतिशत। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसी सवाल को दूसरे टाइप से देखते हैं कि कैसे होगा। हमें क्या दे रखा है कि ए का सोलह प्रतिशत बराबर है बी का बीस प्रतिशत। मैं यहाँ ए लिख लेता हूँ और इस बी को ए के डिवाइड में ले आता हूँ, तो बराबर मेरा क्या आएगा आठ प्रतिशत, और ये सोलह गुणा में इस तरफ जाके क्या हो जाएगा भाग में, तो मैं इसे कट करूँ तो मेरे पास कितना आ जाएगा एक बटा दो। यानी अगर ए की वैल्यू एक है तो बी की वैल्यू कितनी है, दो है। ठीक है, तो अगर मुझे क्या निकालना है कि ए का चालीस प्रतिशत, ए का चालीस प्रतिशत है बी के कितने प्रतिशत के बराबर है, यानी कि अगर मैं ए का चालीस प्रतिशत लिखूं तो बी मेरा कितना है, डबल है, यानी कि ए मेरा क्या है, आधा है किससे, बी से। तो अगर मैं ए का चालीस प्रतिशत लिखूं तो बी कितना आएगा, चालीस प्रतिशत का आधा, यानी कि कितना, बीस प्रतिशत, जो कि मेरा क्या होगा, आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि कि जब किसी संख्या के पिचहत्तर प्रतिशत में पिचहत्तर का योग किया जाता है तो परिणाम पुनः वही संख्या होता है। हमें क्या दे रखा है, कोई संख्या है उसके पिचहत्तर प्रतिशत दे रखा है, उसमें अगर पिचहत्तर ऐड करें तो क्या आएगी हमारे पास संख्या। इसे क्या कैसे करेंगे, सबसे पहले पिचहत्तर का percentage हटाएंगे, डिवाइड बाई सौ, कट किया पच्चीस दिया पिचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, यानी कि ये चार जो है हमारी ये क्या है, रियल संख्या है। अगर हम इस संख्या के पिचहत्तर प्रतिशत जो कि कितना है तीन है, इसमें अगर एक ऐड कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, रियल संख्या। यानी कि हम अगर एक ऐड करें तो रियल संख्या आएगी और एक की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, पिचहत्तर, क्योंकि क्वेश्चन में बोला है कि अगर पिचहत्तर ऐड करें तो वास्तविक संख्या आ जाएगी। यानी एक की वैल्यू अगर पिचहत्तर है तो रियल संख्या हमारे पास चार है, तो चार की वैल्यू कितनी आएगी, पिचहत्तर की मल्टीप्लाई चार से कर देंगे तो कितना आएगा, पाँच चौका बीस, दो, सात चौके अट्ठाईस और दो तीस, तीन सौ, यानी तीन सौ ही हमारी क्या है, रियल संख्या है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, यदि रहीम श्याम से 25 प्रतिशत अधिक कमाई करता है तो श्याम रहीम से कितने प्रतिशत कम कमाई करता है। क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि अगर रहीम श्याम से 25 प्रतिशत अधिक कमाई करता है, यानी कि 25 प्रतिशत दे रखा है, सबसे पहले इसे करेंगे तो क्या करेंगे, प्रतिशत हटाने के लिए नीचे सौ लगाएंगे और कट करेंगे तो कितना आएगा, एक बटा चार। अब क्या है कि रहीम श्याम से 25 प्रतिशत अधिक कमाई करता है, यानी कि अगर श्याम चार कमाता है तो रहीम कितना कमाएगा, एक अधिक, यानी पाँच कमाएगा, तो पाँच बटा चार। ठीक है, मैं यहाँ लिखूँ अगर रहीम और यहाँ लिखूँ श्याम, तो रहीम क्या करता है, श्याम से अधिक कमाई करता है, तो श्याम अगर चार कमाता है तो रहीम कितना, पाँच। अब क्या दे रखा है कि श्याम रहीम से कितना प्रतिशत कम कमाता है, रहीम पाँच कमा रहा है, श्याम चार कमा रहा है, तो कितना कम कमा रहा है, एक, किससे, रहीम से, यानी रहीम पाँच कमा रहा है और प्रतिशत का सौ लगा देंगे, पाँच से अगर कट किया तो हमारा क्या आया, बीस प्रतिशत, जो कि ऑप्शन बी राइट है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि एक संख्या को पहले दस प्रतिशत फिर बीस प्रतिशत बढ़ाया गया, उस संख्या का कुल मान कितना होगा। यानी कि हमारे पास कोई संख्या थी, पहले उसे दस प्रतिशत बढ़ाया गया, दस प्रतिशत बढ़ाया गया और फिर उसे बीस प्रतिशत बढ़ाया गया। तो कैसे करेंगे कि सबसे पहले दस प्रतिशत का प्रतिशत हटाएंगे तो दस बटा सौ, यानी कितना आया एक बटा दस। अब बढ़ाया गया यानी पहले जो संख्या दस थी वो क्या हो गई अब ग्यारह बटा दस। ठीक है, दूसरा हमें दिया है बीस प्रतिशत, तो बीस प्रतिशत का क्या करेंगे बीस बटा सौ यानी एक बटा पाँच, यानी कि पहले जो संख्या पाँच थी वो अब क्या हो गई एक बढ़कर छः हो गई, यानी कि छः बटा पाँच। अब हमें क्या करना है कि कुल बताना है कि कितना बढ़ा, पहली संख्या बढ़ी ग्यारह किससे दस से गुणा कर देंगे, दूसरी संख्या कितनी बढ़ी छः किससे पाँच से, तो मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह छिके छियासठ और नीचे क्या आएगा दस पाँच पचास। तो percentage में करने के लिए क्या करेंगे गुणा कर देंगे सौ से, तो पचास से कट किया कितना आया दो आया, और इसे छियासठ की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा छः दूनी बारह, छः दूनी बारह और एक तेरह, एक सौ बत्तीस। यानी जो संख्या हमारी सौ थी वो बढ़कर कितनी हो गई एक सौ बत्तीस हो गई। तो सौ से बत्तीस बढ़ी है तो कितनी बढ़ गई बत्तीस प्रतिशत, जो कि हमारा क्या है आंसर है, ऑप्शन बी राइट होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जिसमें हम कर रहे हैं प्रतिशत। ये हमारी प्रतिशत की दूसरी क्लास है। एक क्लास हमारी हो चुकी है जिसमें हमने पंद्रह क्वेश्चन किए थे। अगर आपने नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास क्वेश्चन नंबर सोलह से। सोलह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि जब एक साइकिल का मूल्य बीस प्रतिशत कम किया जाए तो बिक्री की गई साइकिलों की संख्या बीस प्रतिशत बढ़ जाती है। दुकान की बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा? हमें क्या कहता है कि कोई साइकिल है उसका मूल्य पहले बीस परसेंट कम कर दिया गया और उसकी जो साइकिलों की संख्या है वो बीस प्रतिशत बढ़ जाती है। इसे कैसे करेंगे? इसे करने के दो तरीके हैं। मैं आपको पहला तरीका बताता हूँ। हमें क्या दिया है कि यहाँ दिया है हमें एक मूल्य, मूल्य भी क्या, दो मूल्य, एक तो पहला मूल्य और एक दूसरा मूल्य, और दूसरी चीज़ हमें क्या दी गई है संख्या, संख्या पहली संख्या और दूसरी संख्या। हमें क्या दिया है कि बीस प्रतिशत कम कर दिया जाए, तो सबसे पहले क्या करेंगे बीस प्रतिशत को तोड़ेंगे, प्रतिशत हटा के नीचे क्या लिखेंगे सौ, कट किया तो कितना आया एक बटा पाँच। अब देखना है कि हमें क्या दिया है, कम दिया है या ज़्यादा। कम दिया है, हमें क्या गया है कि मूल्य कम कर दिया गया, यानी पहले जो मूल्य पाँच था वो अब एक घटकर कितना हो गया चार, यानी कि चार बटा पाँच। ये तो हमारी रियल वैल्यू है, यानी स्टार्टिंग में हमारा ये मूल्य था, अब घटकर नया मूल्य हमारा क्या हो गया <coughs> सॉरी चार हो गया।
तो हम लिखते हैं कि हमारा पहला मूल्य कितना था, पाँच था, और दूसरा मूल्य यानी कि जो नया है वो क्या हो गया, चार हो गया। दूसरी स्टेटमेंट क्या कहता है कि साइकिलों की संख्या बीस प्रतिशत बढ़ जाती है। बीस प्रतिशत को लिखेंगे बीस बटा सौ, कट किया एक बटा पाँच। अब हमें क्या कह रहा है कि बढ़ जाती है, यानी पहले जो संख्या पाँच थी वो अब एक बढ़कर कितनी हो गई, छः हो गई, और पहले कितनी थी, पाँच थी। तो यानी पहले कितनी थी, पाँच थी, और अब कितनी हो गई है, छः हो गई है। अब क्या करेंगे कि हमारा टोटल जो हमारे पास इनकम आएगी वो क्या आएगी कि एक साइकिल का मूल्य और साइकिलों की संख्या की अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारा इनकम आ जाएगी। यानी पाँच की मल्टीप्लाई पाँच से की तो हमारे पास कितना आया, पच्चीस, और छः की मल्टीप्लाई चार से की तो चौबीस। यानी कि हमारा पहले हमारी इनकम कितनी थी, पच्चीस रुपये थी, और अब हमारी इनकम कितनी है, चौबीस रुपये है। तो हमें पूछा गया है कि बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा। पहले हमारी बिक्री हो रही थी पच्चीस रुपये और अब हो रही है चौबीस रुपये, तो हमें कितना नुकसान हो रहा है, एक रुपये का। एक रुपये का नुकसान हो रहा है कितने रुपये पर, पच्चीस रुपये पर, क्योंकि पहले पच्चीस कमा रहे थे अब कमा रहे हैं चौबीस रुपये, तो एक रुपये का नुकसान हो रहा है पच्चीस रुपये पर। तो प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, गुणा सौ, क्योंकि हमें नुकसान कितने पर निकालना है, सौ रुपये पर। तो पच्चीस से अगर कट किया तो कितना आया, चार, यानी कि हमारा आंसर क्या आया, चार प्रतिशत। ये हो क्या रही है, ये हो रही है हानि, क्योंकि हम पहले पच्चीस रुपये कमा रहे थे अब चार चौबीस रुपये कमा रहे हैं, तो हमारी हानि कितनी हो रही है, चार रुपये की। यानी कि हमारी बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा, चार प्रतिशत की कमी होगी। ठीक है, यही हमारा आंसर है जो कि ऑप्शन बी राइट है। इसी क्वेश्चन को करते हैं दूसरे तरीके से, चलिए देखते हैं। इसका दूसरा तरीका क्या है कि अगर हमें एक ही वस्तु के ऊपर लाभ या हानि दी गई हो तो हमारे पास एक फॉर्मूला बनता है। फॉर्मूला क्या होता है कि x plus y plus x y divided by hundred. ये हमारा फॉर्मूला होता है। कब होता है, जब दोनों कंडीशन में बढ़ोतरी या लाभ दिया हो, यानी जब दोनों ही कंडीशन में बढ़ोतरी या लाभ दिया हो। कब, दोनों कंडीशन में, यानी कि जैसे इस कंडीशन में अगर हमें साइकिल का मूल्य भी बढ़ा दिया हो और संख्या भी बढ़ा दी गई हो तो हम लिखेंगे x plus y plus x y. अगर हमें दूसरी क्या बनती है इसके अंदर, x minus y minus x y divided by hundred. ये कब बनती है, जब एक बढ़ोतरी दी हो और दूसरी कमी दी हो, तो हमारा क्या होगा, ये फॉर्मूला लगेगा। अब हमें दे रखा है कि साइकिल के मूल्य 20 प्रतिशत कम कर दिया गया और बिक्री 20 प्रतिशत बढ़ा दी गई। जिस चीज़ के आगे कमी दी है वो हमारी माइनस वाली टर्म हो जाएगी और जिसके आगे बढ़ोतरी दी है वो हमारी क्या हो जाएगी, प्लस वाली टर्म। इस कंडीशन में हमें क्या दिया है, एक तो दिया है बढ़ोतरी दी है कि 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी, तो मैं प्लस वाली जगह 20 प्रतिशत लिख लेता हूँ, और दूसरी मुझे क्या दी है, 20 प्रतिशत की कमी, यानी मैं माइनस का निशान लगाऊंगा क्योंकि कमी हो रही है, तो वो क्या है मेरा 20 है। अब हम क्या करेंगे, पहली संख्या और दूसरी संख्या की मल्टीप्लाई करेंगे। अगर प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या साइन आता है, माइनस का, और एक्स वाई की मल्टीप्लाई अगर करेंगे, 20 और 20 की मल्टीप्लाई करेंगे यानी 20 इंटू बीस और डिवाइडेड बाई हंड्रेड, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो। अब ये मेरे पास प्लस है, ये मेरे पास माइनस है, ये दोनों क्या हो जाएगी, कैंसिल। मेरे पास क्या बचा, माइनस का दो इंटू दो यानी माइनस का चार। अगर माइनस के अंदर टर्म आए तो हम क्या कह सकते हैं कि हमें चार प्रतिशत की क्या हो रही है, कमी हो रही है। तो इसी भी कंडीशन में आप करें, हमारा आंसर वही आएगा। अगर चाहें तो आप फॉर्मूले से कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो उस बेसिक मेथड से कर सकते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number सत्रह क्या कहता है कि एक वस्तु के मूल्य में पच्चीस प्रतिशत गिरावट आती है, मूल्य को बनाए रखने के लिए वर्तमान मूल्य में कितनी बढ़ोतरी करनी होगी। यानी हमें कोई मूल्य दे रखा है, सपोज हम कोई वस्तु का मूल्य मान लेते हैं कि हमें मूल्य क्या दे रखा है, सौ रुपये। सौ रुपये हमारे पास मूल्य था। अब उस मूल्य में क्या आ गई, गिरावट आ गई। गिरावट कितनी आ गई, पच्चीस प्रतिशत की। सौ का अगर पच्चीस प्रतिशत निकालें तो हमारा क्या होता है, पच्चीस होता है, और पच्चीस रुपये की क्या आ गई, गिरावट आ गई, तो हमारे पास मूल्य कितना बच गया, पिचहत्तर रुपये। ठीक है, अब हमें क्या बोला है कि हम कितनी बढ़ोतरी करें कि मूल्य हमारा सेम हो जाए। यानी हमारे पास पहले मूल्य था सौ रुपये, अब हमारा मूल्य है पिचहत्तर रुपये, तो हम वापस से सौ रुपये करने के लिए कितने की बढ़ोतरी करेंगे, पच्चीस रुपये की बढ़ोतरी कर दें। कितने में करेंगे, पिचहत्तर में, क्योंकि पिचहत्तर में अगर पच्चीस ऐड करेंगे तो ही हमारा कितना होगा, सौ होगा। तो हम पच्चीस की बढ़ोतरी करेंगे कितने में, पिचहत्तर में। पर हमें क्या निकालना है, प्रतिशत, और प्रतिशत के लिए हम क्या लगाते हैं, सौ। अगर इसे कट करते हैं, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस दिया पिचहत्तर, और तीन को अगर सौ से डिवाइड करते हैं तो हमारा क्या आता है, तैंतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत, जो कि हमारा क्या है, आंसर ऑप्शन सी है। I hope आपको समझ आ गया होगा। एक बार फिर से देख लीजिए, हमें क्या दिया है, कोई वस्तु दी है जिसका मूल्य हमने माना सौ रुपये, उसमें गिरावट आई पच्चीस प्रतिशत की, तो सौ का पच्चीस प्रतिशत कितना होता है, पच्चीस, यानी पच्चीस रुपये की गिरावट आई तो हमारा मूल्य कितना हो गया, पिचहत्तर हो गया। अब हमें क्या करना है कि बढ़ोतरी करनी है ताकि हमारा मूल्य सेम हो जाए। तो पच्चीस रुपये में हम पचहत्तर रुपये में कितनी बढ़ोतरी करेंगे, पच्चीस रुपये की। अगर पचहत्तर में पच्चीस ऐड करें तो हमारा सौ बन रहा है, तो हम पच्चीस की बढ़ोतरी करेंगे पचहत्तर में और गुणा सौ कर देंगे percentage निकालने के लिए। अगर इसे कट करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, तैंतीस पॉइंट तीन तीन प्रतिशत। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि एक संस्था में, एक संस्था में दो हज़ार दस में से तीस प्रतिशत कर्मचारियों का अलग जगह तबादला होता है, ऐसे कितने कर्मचारी हैं जिनका तबादला हुआ। हमें क्या दे रखा है, कुछ कर्मचारी दे रखे हैं, कितने कर्मचारियों की संख्या दे रखी है कितनी, दो हज़ार दस। ठीक है, अब हमें बोला है कि तीस प्रतिशत कर्मचारियों का तबादला हो जाता है, तो ऐसे कितने कर्मचारी हैं जिनका तबादला हुआ। तबादला कितने कर्मचारियों का हो रहा है, तीस प्रतिशत का। ठीक है, अगर हमारे पास सौ प्रतिशत की वैल्यू है और तीस प्रतिशत की भी वैल्यू हमें निकालनी है, तो हमारे पास जो टोटल कर्मचारी हैं वो क्या हैं, सौ प्रतिशत हैं, और हमारा तबादला हो रहा है तीस प्रतिशत का, और हमें निकालना है कितने कर्मचारियों का तबादला हो रहा है। यानी हम क्या करेंगे, तीस प्रतिशत की वैल्यू निकाल लेंगे। सौ प्रतिशत की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी, दो हज़ार दस, और हमें तीस प्रतिशत की निकालनी है, तो मैं गुणा कर दूंगा तीस बटा सौ से, तो एक जीरो से एक, एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो मल्टीप्लाई करूँगा तीन की एक से मल्टीप्लाई की तीन, जीरो और तीन दूनी छः, यानी कि कितने मेरे कर्मचारी आ गए, छः सौ तीन। तो छः सौ तीन कर्मचारी ऐसे हैं जिनका तबादला दूसरी जगह हो गया है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि एक फल विक्रेता के पास कुछ सेब थे, वह चालीस प्रतिशत सेब को बेच देता है और अभी भी उसके पास चार सौ बीस सेब हैं, तो शुरू में उसके पास कितने सेब थे। हमें पता है कि टोटल अमाउंट हमारे पास कितना है, सौ है, यानी कि सौ प्रतिशत है। उसमें से वो क्या कर रहा है कि चालीस प्रतिशत सेब बेच देता है, यानी मैं इसमें से माइनस कर दूं चालीस प्रतिशत, तो उसके पास कितने बचेंगे, साठ प्रतिशत। लेकिन हमें क्या दे रखी है, साठ प्रतिशत की वैल्यू दे रखी है कि अभी भी उसके पास चार सौ बीस सेब हैं, यानी कि साठ प्रतिशत की वैल्यू कितनी है, चार सौ बीस। अगर मैं एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूं तो क्या करूँगा, चार सौ बीस को डिवाइड कर दूंगा साठ प्रतिशत से, और हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है कि उसके पास कुल कितने सेब थे, यानी कि हमें सौ प्रतिशत की वैल्यू निकालनी है। तो सौ प्रतिशत की वैल्यू निकालेंगे तो क्या करेंगे, गुणा सौ से कर देंगे, तो एक जीरो से एक जीरो कट गई, छः से अगर काटा तो सात, और सात की मल्टीप्लाई अगर सौ से करेंगे तो कितना आएगा, सात सौ। यानी कि उस फल विक्रेता के पास पहले कितने सेब सेब थे, सात सौ, यानी टोटल सेब कितने थे, सात सौ, जो कि हमें निकालना था। ऑप्शन हमारा डी राइट होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन क्या कहता है कि एक चुनाव में दो प्रत्याशियों में से एक को चालीस प्रतिशत मत मिले और वह सौ मतों से हार जाता है, तो मतों की कुल संख्या ज्ञात करनी है। कोई भी अगर इलेक्शन होता है तो उसमें कितने उम्मीदवार, दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन मिलेगा कि दो उम्मीदवार हैं, दो उम्मीदवार, ठीक है। इस कंडीशन में भी हमें दो उम्मीदवार दिए गए हैं। एक उम्मीदवार को कहता है कि चालीस प्रतिशत मत मिले, हमारे पास जो टोटल मत हैं वो कितने होंगे, सौ प्रतिशत। अगर एक को चालीस प्रतिशत मत मिले तो दूसरे को कितने मिलेंगे, साठ प्रतिशत, ठीक है। यानी हमारा एक कर्मचारी ये है और एक कर्मचारी ये है, ठीक है, चुनाव के प्रत्याशी। तो पहले को अगर मिले चालीस प्रतिशत मत तो दूसरे को कितने मिलेंगे, साठ प्रतिशत, क्योंकि दोनों को अगर ऐड करेंगे तो हमारा क्या बन रहा है, सौ प्रतिशत, यानी कुल तो हमारे पास सौ प्रतिशत थे। अब क्या कह रहा है कि चालीस प्रतिशत जिसे मत मिले वह सौ मतों से हार जाता है, यानी एक को चालीस प्रतिशत और दूसरे को साठ प्रतिशत, तो कितने प्रतिशत कम मिले, बीस प्रतिशत, ठीक है। एक को साठ प्रतिशत मिल रहे हैं, दूसरे को चालीस प्रतिशत, तो इनका अंतर कितना आ गया, बीस प्रतिशत, यानी कि जिसे कम मिल रहे हैं वो कितने मतों से हार जाएगा, बीस प्रतिशत मतों से। और इस बीस प्रतिशत की हमें वैल्यू दे रखी है कितनी, सौ। अगर मैं एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूं तो क्या करूँगा, सौ को डिवाइड कर दूंगा बीस से, और निकालना क्या है, कुल मत, और कुल मत हमारे पास कितने थे, सौ प्रतिशत। अगर मैं सौ प्रतिशत की वैल्यू निकालूं तो मेरा क्या होगा, गुणा सौ। अगर मैं बीस से इसे काटूं तो पाँच, और पाँच की मल्टीप्लाई अगर सौ से करूँगा तो मेरा कितना आ गया, पाँच सौ। यानी कि मेरे पास कुल मत कितने थे, पाँच सौ, जो कि ऑप्शन ए राइट है। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number इक्कीस आपकी स्क्रीन पर। दो उम्मीदवारों के बीच एक चुनाव में डाले गए मतों का तीस प्रतिशत मत पाने वाला उम्मीदवार सोलह हजार मतों से पराजित हो जाता है। अभी हमारे पास क्या है, दो उम्मीदवार हैं, एक पहला है और एक दूसरा है। एक उम्मीदवार को कितने मत मिले, तीस प्रतिशत, तो दूसरे को कितने मिलेंगे, सौ में से तीस माइनस करेंगे तो सत्तर प्रतिशत, क्योंकि दोनों का हमारा टोटल सम कितना हो रहा है, सौ प्रतिशत, और कुल मत कितने आते हैं, सौ प्रतिशत, ठीक है। अब हमें क्या दे रखा है कि तीस प्रतिशत मत पाने वाला उम्मीदवार सोलह हज़ार मतों से पराजित हो गया। इसे तीस प्रतिशत मिल रहे हैं, इसे सत्तर प्रतिशत, तो अगर ये पराजित होगा तो कितने मतों से, सत्तर में से तीस माइनस करेंगे तो चालीस प्रतिशत मतों से पराजित हो जाएगा। लेकिन हमें क्या कह रहा है कि वो सोलह हज़ार मतों से पराजित हो जाता है, तो यानी चालीस प्रतिशत की वैल्यू हमें दे रखी है सोलह हज़ार, एक प्रतिशत की वैल्यू निकालेंगे तो क्या करेंगे, सोलह हज़ार को चालीस से डिवाइड कर देंगे, और अगर सौ प्रतिशत की वैल्यू हमें निकालनी है क्योंकि कुल मत सौ प्रतिशत है तो हम क्या कर देंगे, सौ से मल्टीप्लाई, एक जीरो से एक जीरो, चार से काटा, चार चौके सोलह और दो जीरो, और इसे मल्टीप्लाई कर देंगे सौ से, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, चालीस हज़ार, जो कि ऑप्शन डी राइट है। I hope समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कहता है कि राहुल अपने मासिक आय का पचास प्रतिशत घरेलू वस्तु पर खर्च करता है, मासिक आय का बीस प्रतिशत कपड़े खरीदने पर खर्च करता है, मासिक आय का पाँच प्रतिशत दवाइयों पर खर्च करता है और शेष ग्यारह हज़ार दो सौ पचास है बचत करता है। तो राहुल की मासिक आय निकालनी है। हमें क्या दिया है कि कुल आय का प्रतिशत दिया है जो वो खर्च कर रहा है। कुल आय हम मान लेते हैं हमारे पास कितनी है, कुल आय जो कि कितनी है सौ प्रतिशत। अब इसमें से वो पचास प्रतिशत खर्च कर रहा है किस पर, घरेलू चीज़ों पर। तो पचास प्रतिशत अगर खर्च करेगा तो उसके पास कितने बचेंगे, पचास प्रतिशत। उसमें से वो बीस प्रतिशत है कपड़े खरीदने पर खर्च कर रहा है, तो बीस और अगर माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, तीस प्रतिशत। उसमें से पाँच प्रतिशत वो किस पर खर्च कर रहा है, दवाइयों पर। अगर पाँच प्रतिशत दवाइयों पर खर्च करेगा तो उसके पास कितने बचेंगे, पच्चीस प्रतिशत। और हमें क्या दे रखा है कि वो बचत करता है ग्यारह हज़ार दो सौ पचास की, और हमारे हिसाब से वो बचत कर रहा है पच्चीस प्रतिशत की, यानी पच्चीस प्रतिशत की वैल्यू हमें दे रखी है ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये, और उसकी मासिक आय ज्ञात करनी है तो पच्चीस प्रतिशत की वैल्यू ग्यारह हज़ार दो सौ पचास है, एक प्रतिशत की वैल्यू निकालेंगे तो क्या करेंगे, पच्चीस से डिवाइड कर देंगे और हमें निकालना है सौ प्रतिशत की वैल्यू, तो सौ से गुणा कर देंगे, कितना आएगा, पच्चीस से काटा चार, चार की अगर मल्टीप्लाई करेंगे चार जीरो जीरो, चार पाँच बीस असल दो, चार दूनी आठ और दो दस असल एक, चार एकम चार और एक पाँच और चार एकम चार, पैंतालीस हज़ार। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, पैंतालीस हज़ार। इसमें आपको कुछ नहीं करना होता, अगर आपको सिंपल दिया हो कितना प्रतिशत इस पर इतना प्रतिशत इस पर खर्च कर रहा है, तो टोटल जो खर्च है उसको हम ऐड कर लेते हैं। जैसे हमें दिया था कि पचास प्रतिशत खर्च कर रहा है, बीस प्रतिशत खर्च कर रहा है और पाँच प्रतिशत खर्च कर रहा है। अगर इसे ऐड करें तो पचास बीस सत्तर और पाँच पिचहत्तर, तो हमारे पास जो टोटल सौ प्रतिशत है उसमें से हम माइनस कर देंगे पिचहत्तर प्रतिशत, तो हमारा कितना आएगा पच्चीस प्रतिशत, जो कि हमारा यहाँ बन रहा था। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तेईस आपकी स्क्रीन पर। एक आदमी अपनी आय का पचास प्रतिशत भोजन पर, शेष का बीस प्रतिशत पेट्रोल पर और शेष पच्चीस परसेंट दान में खर्च करता है और उस आदमी की आय निकालें यदि उसके पास बयालीस रुपये बच जाते हैं। अब हमें क्या दिया है, एक शब्द दिया है शेष।
यानी कि अगर उसके पास कुल कुछ भी आय है उसका वो खर्च कर देगा तो जो बचेगा उसमें से दोबारा खर्च कर रहा है। यानी कि हम उसकी टोटल आय क्या मान लें, एक्स रुपये मान लें। अगर एक्स में से वह पचास परसेंट भोजन पर खर्च कर दे तो उसके पास बचेगा कितना, पचास प्रतिशत, यानी कि पचास बटा सौ, यानी टोटल आय उसकी एक्स थी, उसका कितना खर्च कर दिया पचास प्रतिशत, तो एक्स का कितना बचा पचास प्रतिशत, यानी अब उसके पास इतनी आय शेष बच गई है। अब वो क्या कहता है कि बची हुई आय का बीस प्रतिशत पेट्रोल पर, हमारे पास बची कितनी, इतनी, इसका बीस प्रतिशत अगर वो पेट्रोल पर खर्च कर दे तो बचेगा कितना, सौ में से अगर बीस जाएगा तो अस्सी प्रतिशत बचेगा, यानी अब उसके पास कितनी आय बच गई टोटल, इतनी आय। इसमें से भी वो क्या कह रहा है कि पच्चीस प्रतिशत दान कर रहा है। अगर वो पच्चीस प्रतिशत दान कर दे तो उसके पास बचेगा कितना, पिचहत्तर प्रतिशत, यानी कि पिचहत्तर बटा सौ। और अब कह रहा है कि जो आय बचती है वो कितनी बच रही है उसके पास, बयालीस सौ रुपये। I hope आपको समझ आ गया होगा। मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ कि उसके पास टोटल आय है एक्स, उसका पचास प्रतिशत उसने खर्च कर दिया भोजन पर, तो बचा कितना, एक्स का पचास प्रतिशत बचा। अब इतनी आय उसके पास बच गई है। अब वो कह रहा है कि इस बची हुई आय में से वो बीस प्रतिशत पेट्रोल पर खर्च कर रहा है, यानी कि बीस अगर पेट्रोल पर खर्च कर रहा है तो इस आय का बचेगा कितना, अस्सी प्रतिशत ही बचेगा, तो इसका अस्सी प्रतिशत। अब उसके पास इतनी आय टोटल है और वो कह रहा है कि इस आय में से वो पच्चीस प्रतिशत दान कर रहा है। अगर इसमें से पच्चीस प्रतिशत दान कर देगा तो उसके पास क्या बचेगा, उसके पास बचेगा इस आय का पिचहत्तर प्रतिशत, यानी पिचहत्तर बटा सौ। अब वो इतना दान करने के बाद उसके पास क्या बचेगा, वो बच रहा है बयालीस सौ रुपये। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं। अगर पचास से काटा दो, एक जीरो से एक जीरो, दो से काटा चार और पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस चौका सौ, चार से चार कट गया, हमारे पास बचा है तीन बटा दस, यानी एक्स इंटू तीन बटा दस बराबर क्या है, बयालीस सौ रुपये। इसे अगर पलट के ले जाएं तो क्या होगा, बयालीस सौ गुणा दस डिवाइडेड बाई थ्री हो जाएगा। इसे अगर काटें तो क्या आएगा, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, जीरो जीरो, तो चौदह सौ की मल्टीप्लाई अगर दस से करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, चौदह हज़ार, जो कि क्या है हमारी एक्स की वैल्यू। यानी स्टार्टिंग में उसके पास कितने रुपए थे, चौदह हज़ार थे, जिसका पचास प्रतिशत उसने भोजन पर, बीस प्रतिशत उसने पेट्रोल पर और पच्चीस प्रतिशत दान कर दिया। तो हमें टोटल आय निकालनी थी और आय हमारी कितनी आ गई, चौदह हज़ार। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कहता है कि एक आदमी अपनी आय का साठ प्रतिशत खर्च करता है, उसकी आय में पंद्रह प्रतिशत की तथा खर्च में पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी हो जाती है, तो उस आदमी की बचत में वृद्धि का प्रतिशत निकालें। हमें क्या करना है कि बचत में वृद्धि का प्रतिशत निकालना है। हमें क्या दिया गया है कि एक आदमी अपनी आय का साठ प्रतिशत खर्च करता है, उसकी आय हम मान लेते हैं कितनी है, सौ रुपये मान लेते हैं, खर्च कितना कर रहा है साठ रुपये, तो बचत कितनी करेगा चालीस रुपये। ठीक है, अब वो क्या कह रहा है कि उसकी आय में पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है, तो सौ में अगर पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी करेंगे तो सौ का पंद्रह पंद्रह प्रतिशत क्या होता है, सौ का पंद्रह प्रतिशत यानी पंद्रह बटा सौ, तो हमारा कितना आ गया पंद्रह, यानी इसकी आय क्या होगी पंद्रह रुपये बढ़ गई, तो कितनी होगी एक सौ पंद्रह। दूसरा क्या कहता है कि खर्च में पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी, साठ का अगर मैं पाँच प्रतिशत निकालूँ यानी पाँच बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो, पाँच से काटा दो और ये तीन, यानी कितने रुपए बढ़ गए तीन रुपये, तो उसका खर्च कितना हो गया तिरसठ रुपये। ठीक है, तो अब वो बचत कितनी कर रहा है, एक सौ पंद्रह में से अगर तिरसठ माइनस करें, पाँच में से तीन गया दो और ग्यारह में से छः गया पाँच, यानी बचत कितनी आ गई उसकी बावन रुपये। पहले वो चालीस रुपये बचत कर रहा था, अब वो बावन रुपये बचत कर रहा है, तो उसकी बचत कितनी बढ़ गई बारह रुपये बढ़ गई। बावन में से चालीस माइनस कर देंगे, कितने पर बढ़ी है चालीस पर बढ़ी है, क्योंकि पहले चालीस थी और बढ़कर बावन हुई है, तो बारह रुपये बढ़ गई किस पर चालीस पर, तो सौ पर कितनी प्रतिशत के लिए क्या लगा देंगे सौ लगा देंगे। जीरो से जीरो, चार से काटा तीन और तीन की अगर मल्टीप्लाई दस से करेंगे तो कितना आ जाएगा तीस प्रतिशत। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या कहता है कि एक संख्या में बीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत तथा तीस प्रतिशत की क्रमागत बढ़ोतरी होती है, तो एकल प्रतिशत वृद्धि निकालें। यानी कि क्रमागत का मतलब क्या है कि संख्या में पहले हम बीस प्रतिशत की बढ़ोतरी करेंगे और जो संख्या आएगी उसमें फिर से पच्चीस प्रतिशत की बढ़ोतरी करेंगे और जो संख्या आएगी उसमें तीस प्रतिशत की बढ़ोतरी करेंगे। तो सोल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले हम बीस प्रतिशत को तोड़ते हैं, बीस बटा सौ कितना आया एक बटा पाँच, बढ़ोतरी हुई है यानी पाँच से क्या हो गई छः, तो यानी पहली टर्म मेरे पास क्या आ गई छः बटा पाँच, गुणा का निशान। दूसरा मेरे पास क्या दिया है पच्चीस प्रतिशत यानी पच्चीस बटा सौ, तो पच्चीस से काटा कितना एक बटा चार, बढ़ोतरी हुई है तो क्या हो जाएगी पाँच बटा चार, मैं गुणा कर दूंगा पाँच बटा चार से गुणा। तीसरी संख्या क्या दी है तीस प्रतिशत यानी तीस बटा सौ। कितना आया? तीन बटा दस। पहले दस थी, तीन बढ़ गई, कितना हो गई? तेरह बटा दस, यानी गुणा क्या कर दूंगा? तेरह बटा दस। अब ये जो ऊपर वाली संख्या है ये मेरी नई संख्या है और ये मेरी पुरानी संख्या है, यानी मल्टीप्लाई करेंगे छः पाँच तीस और तीस की मल्टीप्लाई तेरह से करेंगे तो तेरह तिया यानी तीस इंटू तेरह, तो कितना आएगा? तीन सौ नब्बे आएगा। नीचे मेरे पास क्या है? पाँच सौ के बीस और मल्टीप्लाई किससे करेंगे? दस से करेंगे, तो कितना आ गया मेरा? दो सौ। पहले जो मेरे पास संख्या दो सौ थी अब वो बढ़कर कितनी हो गई है? तीन सौ नब्बे, यानी कितनी बढ़ोतरी हुई है? एक सौ नब्बे की। तो एक सौ नब्बे की बढ़ोतरी कितने पर हुई है? दो सौ पर हुई है, क्योंकि दो सौ से बढ़कर हुई है तीन सौ नब्बे। तो डिवाइड बाई दो सौ और प्रतिशत निकालने के लिए क्या कर दूंगा? सौ से मल्टीप्लाई, तो कितना आएगा? दो जीरो, दो से इसे काटा तो दो नीम अठारह, एक दो पाँच दस, पचानवे प्रतिशत, यानी मेरी क्रमागत बढ़ोतरी कितनी हुई है? पचानवे प्रतिशत। I hope आपको समझ आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जिसमें हम कर रहे हैं प्रतिशत। ये हमारी प्रतिशत की क्लास तीन है, इससे पहले दो क्लास हो चुकी है। अगर आपने नहीं देखी है तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पिछली दो क्लास में हमने 25 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। आज हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 से। क्वेश्चन नंबर 26 आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है कि एक मजदूर का वेतन पहले 10 प्रतिशत बढ़ा दिया गया, फिर 15 प्रतिशत कम कर दिया गया, तो वेतन में प्रतिशत बदलाव क्या होगा। यानी कोई मजदूर है उसका वेतन पहले तो 10 प्रतिशत बढ़ा दिया गया और फिर क्या है 15 प्रतिशत कम कर दिया गया, तो हमें पूछा गया है कि उसमें प्रतिशत बदलाव क्या होगा। हमारे पास क्या है, एक दस प्रतिशत है और दूसरा पंद्रह प्रतिशत है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, प्रतिशत की फ्रैक्शन बनाएंगे। कैसे, दस प्रतिशत को क्या लिख सकता हूँ, दस बटा सौ, अगर कट किया तो कितना आया मेरा, एक बटा दस। अब हमें कहा गया है कि बढ़ा दिया गया, यानी पहले जो वेतन दस था अब एक इंक्रीज हो गया है, यानी कितना हो गया है ग्यारह बटा दस। दूसरा दिया है पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह को लिखेंगे पंद्रह बटा सौ, काटा तो कितना आया पाँच दिया पंद्रह और पाँच बीस सौ। अब क्या कहा गया है कि पंद्रह प्रतिशत कम कर दिया गया है, यानी पहले जो वेतन बीस था तीन घटकर कितना हो गया है सत्रह हो गया है, यानी सत्रह बटा बीस। अब हम देखते हैं, हमें एक दिया गया है पहले जो वेतन था और दूसरा नया। पहली कंडीशन में हमें क्या दिया गया है कि पहले जो वेतन था वो कितना था, दस था, अब कितना हो गया है ग्यारह। तो यानी पहले दस था, अब कितना हो गया है ग्यारह। दूसरी कंडीशन क्या दी है कि पहले जो वेतन बीस था, अब कितना हो गया है सत्रह। यानी पहले जो बीस था, नया वेतन कितना हो गया है सत्रह। इसकी क्या करेंगे मल्टीप्लाई, तो दस की मल्टीप्लाई बीस से करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा दो सौ, और सत्रह की मल्टीप्लाई ग्यारह से करते हैं, सत्रह एकम सत्रह असल एक, सत्रह एकम सत्रह और एक अठारह, एक सौ सतासी। यानी पहले हमारा जो वेतन दो सौ रुपये था, अब घटकर कितना हो गया एक सौ सतासी। और हमें बताना है कि कितना प्रतिशत बदलाव आया है, यानी कितना बदलाव आया है। दो सौ में से एक सौ सतासी घटाएंगे तो कितना आया तेरह। तो तेरह हमारा वेतन क्या हो गया, कम हो गया, किससे, दो सौ से घटकर। तो प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, दो जीरो दो जीरो, और इसे काटा तो कितना आया छः पॉइंट पाँच प्रतिशत। यानी हमारे जो कुल वेतन में जो कमी आई है वो कितनी आई है, छः पॉइंट पाँच प्रतिशत की कमी आई है। I hope आपको समझ आ गया होगा। यही क्वेश्चन एक दूसरे तरीके से करते हैं, चलिए देखते हैं। दूसरा तरीका इसका क्या है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि अगर एक चीज़ इंक्रीज हो रही है, दूसरी चीज़ डिक्रीज हो रही है, तो हम एक फॉर्मूला लगाते हैं क्या, x minus y minus x y divided by hundred. ये फॉर्मूला मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। इसमें क्या है कि एक चीज़ जो प्लस की है वो क्या है, जो हमारी बढ़ रही है, और जो माइनस में है वो क्या है, जो चीज़ घट रही है। और आप लोग जानते हैं कि माइनस और प्लस की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस और एक्स वाई, और नीचे क्या है प्रतिशत का सौ। चलिए हमारी वैल्यू पुट करते हैं। एक्स जो हमारा प्लस है वो क्या है, दस प्रतिशत, यानी जो बढ़ोतरी हो रही है। माइनस में क्या करेंगे, पंद्रह प्रतिशत, यानी जो घट रहा है। माइनस में पंद्रह और दस की मल्टीप्लाई कितनी आएगी, एक सौ पचास, और डिवाइडेड बाई क्या आएगा, हंड्रेड। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल कर देते हैं। ये प्लस का दस है, ये माइनस का पंद्रह है, तो हमारे पास क्या आएगा, माइनस का पाँच आएगा। माइनस का निशान लगा दिया। पंद्रह को अगर दस से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, एक पॉइंट पाँच आएगा। यानी हमारा टोटल कितना आ गया, माइनस का एक पॉइंट पाँच और पाँच को अगर ऐड करेंगे तो कितना आएगा, छः पॉइंट पाँच। ये माइनस क्या शो कर रहा है कि हमारी जो टोटल इनकम है उसमें क्या आई है, कमी आई है। कितने की कमी, छः पॉइंट पाँच प्रतिशत की कमी। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपकी स्क्रीन पर। यदि एक आयत की भुजा 20 प्रतिशत और दूसरी भुजा 10 प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो क्षेत्रफल में क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत बदलाव होगा। हमें दे रखा है कि आयत की एक भुजा है जो 20 प्रतिशत बढ़ा दी गई है और जो दूसरी भुजा है वो 10 प्रतिशत बढ़ा दी गई है। ठीक है, हमें क्या निकालना है कि क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की कमी या बदलाव आएगा। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आयत का क्षेत्रफल होता क्या है। आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल हमारा होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। ठीक है, अब हमें दो भुजाएँ दी गई है जिसे आप एक को आप लंबाई मान सकते हैं और दूसरी को आप क्या चौड़ाई मान सकते हैं। हमें दिया गया है कि पहली जो भुजा है यानी जो लंबाई है वो 20 प्रतिशत बढ़ रही है। 20 प्रतिशत को कैसे लिख सकते हैं, 20 को डिवाइड कर देंगे 100 से, काटा तो कितना आया एक बटा पाँच। अब ये कह क्या रहा है कि बढ़ रही है, यानी जो पहले हमारी लंबाई पाँच थी अब कितनी हो गई है, छः हो गई है। तो मेरे पास फ्रैक्शन आ गई कितनी, छः बटा पाँच, यानी पहले पाँच थी अब हो गई है छः। दूसरा दिया है दस प्रतिशत, दस प्रतिशत को लिखेंगे दस बटा सौ, काटा तो कितना आया एक बटा दस, यानी पहले जो मेरी चौड़ाई दस थी अब एक इंक्रीज हो गई है तो कितनी हो गई है ग्यारह बटा दस। I hope इतना आपको समझ आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे फॉर्मूले की तरफ। हमें क्या दिया है, आयत का क्षेत्रफल निकालना है और क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। हमें लंबाई दी गई है, क्या है, पहले हमारी लंबाई कुछ थी और नई हमारी लंबाई कुछ है, यानी लंबाई की अगर बात करें तो पहले हमें दिया गया था पाँच और अब क्या है एक बढ़कर कितनी हो गई है छः। अगर चौड़ाई की बात करें तो पहले हमें दी गई थी दस और अब एक बढ़कर कितनी हो गई है ग्यारह। अब हमें पता है कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो ये मेरी लंबाई है, ये मेरी चौड़ाई है, मैं क्या कर दूंगा मल्टीप्लाई। तो पाँच और दस की मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आएगा पचास, छः और ग्यारह की मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आएगा छियासठ। अब मेरी जो आयत का क्षेत्रफल पहले पचास था अब कितना हो गया है छियासठ हो गया है, यानी कितना इंक्रीज हो गया है सोलह इंक्रीज हुआ है। छियासठ में से पचास माइनस करेंगे तो क्या होएगा सोलह बढ़ गया है। कितने से, पचास से बढ़कर सोलह छियासठ हुआ है। तो नीचे क्या लिख देंगे पचास, और प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे सौ से मल्टीप्लाई। पचास से अगर काटा तो दो, सोलह और दो की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा बत्तीस प्रतिशत। यानी कि मेरी जो आयत का प्रतिशत बदलाव है वो कितना है बत्तीस प्रतिशत, और ये बत्तीस प्रतिशत हमारा प्लस में आया है, यानी क्या हो गया है इंक्रीज हो गया है। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसी क्वेश्चन को करते हैं एक दूसरे तरीके से, चलिए देखते हैं।
दूसरा तरीका देखते हैं इसका। हमें क्या दिया गया है कि आयत की एक भुजा 20 प्रतिशत बढ़ रही है और दूसरी 10 प्रतिशत बढ़ रही है। मैंने आपको बताया था कि इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, एक फॉर्मूला यूज करते हैं। पहली भुजा अगर पहली बढ़ रही है तो x, दूसरी अगर बढ़ रही है तो प्लस वाई, और दोनों की मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स वाई और डिवाइड कर देंगे 100 से। ठीक है, ये मैंने पहली वीडियो में बता रखा है और पहले क्वेश्चन में भी बता रखा है जिसमें यहाँ माइनस था। अगर ये एक भुजा घट रही होती तो हम क्या लगा देते, माइनस लगा देते। तो चलिए पुट करते हैं। x की जगह मैंने 20 पुट कर दिया, प्लस y की जगह 10 पुट कर दिया, प्लस x और y के मल्टीप्लाई, तो 20 और 10 की मल्टीप्लाई मेरी कितनी आएगी, 200 आएगी और 100 से डिवाइड कर दिया। 20 और 10 को ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आया, 30, प्लस में दो जीरो से अगर दो जीरो काटेंगे तो कितना बचेगा, 2। तो हमारा टोटल कितना आ गया, 32 प्रतिशत हमारे क्षेत्रफल में क्या आ गया, बदलाव आ गया। दोनों तरीकों से आपको जो ठीक लगे आप कर सकते हैं। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number 28 आपकी स्क्रीन पर। एक आयत की भुजाओं को मापते वक्त एक भुजा 10 प्रतिशत अधिक तथा दूसरी भुजा 20 प्रतिशत कम मापी गई, क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की त्रुटि मापी गई। हमें क्या दिया गया है कि कोई क्षेत्रफल है उसको मापते समय, आयत की भुजाओं को मापते समय पहली जो भुजा है वो 10 प्रतिशत अधिक माप ली गई है और जो दूसरी भुजा है वो 20 प्रतिशत कम मापी गई है। तो हमें बताना है कि क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की त्रुटि हुई। क्षेत्रफल हमें पता है क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। ठीक है, हमें लंबाई क्या दी गई है, एक भुजा को हम लंबाई मान लेते हैं और दूसरी को हम चौड़ाई मान लेते हैं। तो लंबाई में कितनी वृद्धि मापी गई है, 10 प्रतिशत की, यानी दस बटा सौ काटेंगे तो कितना आएगा, एक बटा दस, और यानी 10 जो भुजा हमारी 10 थी बढ़कर क्या हो गई है, 11 हो गई है, यानी कि ग्यारह बटा दस। दूसरी चौड़ाई हमें दी गई है 20 प्रतिशत, यानी बीस बटा सौ काटा तो कितना आया, एक बटा पाँच। लेकिन अब क्या कह रहा है कि कम हो गई है, यानी पहले जो हमारी चौड़ाई 5 थी उसे एक कम यानी 4 मापा गया है, तो चार बटा पाँच। चलिए हमारी वैल्यू पुट करते हैं। पहली कंडीशन ये थी और दूसरी कंडीशन ये थी, यानी पहले हमारी जो लंबाई 10 थी अब कितनी हो गई है, 11 हो गई है। चौड़ाई की बात करें तो पहले जो चौड़ाई 5 थी अब कितनी हो गई है, 4 हो गई है। चलिए क्षेत्रफल निकालते हैं। क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई। तो 10 और 5 की मल्टीप्लाई करेंगे तो 50, 11 और 4 की मल्टीप्लाई करेंगे तो 44। यानी पहले हमारा जो क्षेत्रफल 50 था हेर फेर करने के बाद कितना हो गया है, चौवालीस हो गया है। यानी हमारी जो मिस्टेक हुई है उसके कारण कितना हो गया है, चौवालीस हो गया है। तो कितना अंतर आया है, पचास में से अगर चौवालीस माइनस करेंगे तो छः का अंतर आया, यानी हमारा क्षेत्रफल क्या हो गया, छः कम हो गया है। कितने से, पचास से। तो सौ से कितना, तो मल्टीप्लाई कर देंगे सौ से। पचास से अगर काटा तो कितने पर जाएगा, दो। छः और दो की मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, बारह प्रतिशत। और बारह प्रतिशत क्या है, कम हुआ है, यानी बारह प्रतिशत की कमी आई है। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसी क्वेश्चन को करते हैं दूसरे टाइप से, चलिए देखते हैं। दूसरा टाइप देखते हैं इसी का। हमें दिया गया है कि लंबाई दस प्रतिशत अधिक और चौड़ाई दस प्रतिशत कम हो गई है। मैंने आपको बताया था कि अगर एक चीज़ बढ़ रही हो और दूसरी घट रही हो तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है, एक्स माइनस वाई और minus x y divided by hundred. तो चलिए अपनी वैल्यू पुट करते हैं। एक्स की जगह मैं पुट करता हूँ दस, क्योंकि प्लस में मेरी यही है जो अधिक हो रही है। माइनस की जगह मैं पुट करता हूँ बीस और माइनस का निशान एक्स और वाई की अगर मल्टीप्लाई करूँ तो कितना आएगा मेरा दो सौ और डिवाइडेड बाई हंड्रेड। मैं इसे कैलकुलेट करता हूँ तो दस में से अगर बीस जाएगा तो मेरा क्या बचेगा, माइनस का दस, माइनस का मेरा निशान दो जीरो से दो जीरो और मेरे पास क्या बचा दो। तो टोटल मेरे पास क्या आ गया, माइनस का दस और माइनस का दो, यानी माइनस का बारह प्रतिशत। माइनस से क्या मतलब है कि मेरा जो क्षेत्रफल है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, यानी कि मेरे क्षेत्रफल में क्या है, बारह प्रतिशत की कमी आई है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number उनतीस आपकी स्क्रीन पर है। क्या कहता है कि अगर चीनी के मूल्य में पच्चीस परसेंट की वृद्धि की जाती है तो एक व्यक्ति द्वारा किसी वस्तु की खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए ताकि खर्च न बदले। हमें क्या दिया गया है कि चीनी की कीमत में क्या कर दी गई है, वृद्धि कर दी गई है। कितनी वृद्धि कर दी गई है, पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि कर दी गई है। और हमें कहा क्या गया है कि इसके खपत में कितने प्रतिशत की कमी की जाए ताकि हमारा जो बजट है वो न बदले, यानी कि हमारा खर्च न बदले। इसे करने के लिए हम क्या करेंगे, हम मान लेते हैं कि हमारे पास जो पहले मूल्य था वो क्या था, सौ रुपये था, ठीक है। अब उसमें क्या हुआ, पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई है, यानी सौ रुपये मूल्य पर अगर पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि करेंगे तो कितना आएगा, सौ का पच्चीस प्रतिशत क्या होता है, पच्चीस होता है। तो वृद्धि कर रहे हैं तो सौ में अगर पच्चीस ऐड करेंगे तो हमारा कितना हो गया मूल्य, एक सौ पच्चीस रुपये। यानी पहले जो चीज़ हमें सौ रुपये में मिल रही थी अब वो चीज़ हमें कितने में मिल रही है, एक सौ पच्चीस रुपये में मिल रही है, ठीक है।
अब हमें क्या कह रहा है कि खपत में कितनी कमी की जाए कि हमारा खर्च न बदले। हमारा खर्च कब नहीं बदलेगा? अगर ये चीज़ वापिस से सौ हो जाए तो हमारा खर्च नहीं बदलेगा। तो 125 से 100 करने के लिए हमें कितनी कमी करनी पड़ेगी? 125 में से अगर मैं 25 माइनस कर दूं तो वापस हम 100 पर पहुंच जाएंगे। यानी हमें कमी कितनी करनी पड़ेगी? 25 की कमी। कितने पर? 125 पर। क्योंकि अगर 100 में 25 की कमी करेंगे तो हमारा 75 हो जाएगा, लेकिन हमें क्या करना है? हमें करना है 100। तो 125 में अगर 25 की कमी करें तो हमारा खर्च नहीं बदलेगा। तो 25 की कमी करनी होगी किसमें? 125 में। और प्रतिशत के लिए क्या लगा देंगे? 100 लगा देंगे। 25 से काटा 25 पाँच एक सौ पच्चीस और 5 से काटा 20, यानी हमारा आंसर क्या आ गया? 20 प्रतिशत। यानी कि हमें खपत में खपत में 20 प्रतिशत की कमी करनी पड़ेगी ताकि हमारा खर्च न बदले। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number तीस आपकी स्क्रीन पर। यदि चीनी की कीमत में 20 परसेंट की कमी हो जाती है तो गृहिणी खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि करे ताकि खर्च में कोई बदलाव न हो। अब हमें क्या दिया गया है? अब की बार दी गई है कि चीनी की कीमत में 20 प्रतिशत की कमी हो गई है। क्या हो गई है? 20 प्रतिशत की कमी हो गई है। तो हमें बताना है कि खपत कितने प्रतिशत कम की जाए ताकि जो खर्च है वो न बदले। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम मान लेते हैं कि पहले हमारे पास मूल्य था सौ रुपये, उसमें क्या कर दी गई है? बीस प्रतिशत की कमी कर दी गई है। अगर सौ का बीस प्रतिशत निकालें तो कितना होगा? बीस होगा। तो बीस की कमी कर दी गई है तो हमारा जो मूल्य है वो क्या हो गया है? अस्सी रुपये। यानी पहले जो चीज़ हमें सौ रुपये में मिल रही थी वो अब कितने में मिल रही है? अस्सी रुपये में। तो हम खपत में कितनी वृद्धि करें कि हमारा खर्च न बदले? तो हमारा खर्च कब नहीं बदलेगा? अगर हम सौ रुपये पर ही रुक जाएं तो हम अस्सी से अगर सौ करें तो हमें क्या करना होगा? बीस रुपये की वृद्धि करनी होगी हमारी खपत में। तो बीस की वृद्धि करनी होगी कितने पर? अस्सी पर, क्योंकि अस्सी में अगर बीस जोड़ेंगे तो ही हमारा सौ आएगा। तो प्रतिशत के लिए क्या कर देंगे? सौ से गुणा कर देंगे। अगर बीस से काटा तो कितना आएगा? चार, और चार से काटा तो कितना आएगा? पच्चीस प्रतिशत। यानी हमें हमारी खपत में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी ताकि हमारा खर्च न बदले। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस आपकी स्क्रीन पर। एक विद्यार्थी को उत्तीर्ण होने के लिए तीस प्रतिशत अंकों की आवश्यकता होती है। यदि कोई विद्यार्थी परीक्षा में चालीस अंक प्राप्त करने के बाद भी बीस अंकों से अनुत्तीर्ण होता है तो परीक्षा में अधिकतम अंक क्या हैं? यानी हमें दे रखा है कि उत्तीर्ण होने के लिए कितने प्रतिशत अंकों की आवश्यकता होती है, तीस प्रतिशत की। लेकिन कोई विद्यार्थी क्या करता है, चालीस अंक प्राप्त करता है। कितने? चालीस अंक प्राप्त करता है और बीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, यानी कि फेल हो जाता है। तो अगर वो चालीस अंक प्राप्त करता है और बीस अंकों से फेल होता है, यानी कि अगर वो बीस अंक अधिक ले लेता तो वो क्या हो जाता, पास हो जाता। यानी चालीस अंक तो उसने प्राप्त किए थे, बीस अंकों की कमी रही थी। अगर चालीस में हम बीस ऐड कर दें तो वो पास हो जाएगा, और पास कितने अंकों से होगा, साठ अंकों से। हमें दूसरी चीज़ क्या दे रखी है कि वो तीस परसेंट अंकों से पास होता है, यानी उत्तीर्ण अंक कितने दे रखे हैं, तीस प्रतिशत। और हमें पता है कि पास होने के लिए नंबर कितने चाहिए, साठ। यानी कि तीस प्रतिशत की हमारी वैल्यू आ गई है कितनी, साठ। अगर मैं एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूं तो क्या करूँगा, साठ बटा तीस, और मुझे निकालने हैं कुल अंक, और कुल अंक हमारे कितने होते हैं, सौ प्रतिशत होते हैं। तो मैं सौ प्रतिशत की अगर वैल्यू निकालूं तो कितना आएगा, गुणा सौ। तीस से अगर काटा दो और दो की मल्टीप्लाई अगर सौ से करूँगा तो मेरा कितना आ गया, दो सौ। यानी मेरे कुल अंक कितने हैं, दो सौ हैं, जिनमें से तीस प्रतिशत अंक अगर लें तो कोई विद्यार्थी उत्तीर्ण हो जाएगा। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number बत्तीस आपकी स्क्रीन पर। एक विद्यार्थी किसी परीक्षा में पैंतीस प्रतिशत अंक लाता है और चालीस अंक से फेल हो जाता है, जबकि दूसरा विद्यार्थी साठ प्रतिशत अंक लाता है और पास होने के लिए आवश्यक अंक से पैंतीस प्रतिशत अधिक प्राप्त करता है। परीक्षा में अधिकतम अंक क्या है? इस बार हमें दो विद्यार्थी दे रखे हैं। पहला जो पैंतीस प्रतिशत अंक लाता है, पैंतीस प्रतिशत अंक लाता है और चालीस अंकों से फेल हो जाता है, यानी कि अगर वो पैंतीस प्रतिशत अंक ले आए और उसे चालीस अंक और मिल जाएं तो वो पास हो जाएगा, क्योंकि वो फेल कितने अंकों से हो रहा है, चालीस अंकों से। तो पैंतीस प्रतिशत अंक तो वो लेके आ रहा है और चालीस अंकों की उसमें कमी रह रही है, यानी अगर पैंतीस प्रतिशत अंक में उसे चालीस अंक और दे दिए जाएं तो वो पास हो जाएगा। I hope इतना आपको समझ आ गया होगा। दूसरा क्या दे रखा है, दूसरा दे रखा है कि दूसरा विद्यार्थी साठ प्रतिशत अंक लाता है और पास होने के लिए आवश्यक अंकों से पैंतीस अंक अधिक प्राप्त करता है, यानी कि वो साठ प्रतिशत अंक लेकर आता है और ये अंक क्या है, पासिंग मार्क से पैंतीस अधिक हैं। तो अगर मैं इस साठ प्रतिशत में से पैंतीस अंक माइनस कर दूं तो उसे कितने अंक मिलेंगे? उसे पूरे पूरे पासिंग मार्क्स मिल जाएंगे। I hope इतना आपको समझ आ गया होगा। यानी कि पहला विद्यार्थी जो 35 प्रतिशत अंक लाता है उसे 40 की कमी रहती है, तो हमने उसे 40 अंक दे दिए। दूसरा विद्यार्थी जो 60 प्रतिशत अंक लाता है और 35 पासिंग मार्क से अधिक ले लेता है, तो उससे हमने 35 अंक ले लिए, यानी कि माइनस कर दिया। अब हम क्या करेंगे कि प्रतिशत प्रतिशत एक साइड कर लेंगे और जो दूसरी वैल्यू है वो एक साइड कर लेंगे। यानी कि हमारा जो 60 है ये 35 प्लस का इस तरफ आएगा तो 60 में से माइनस हो जाएगा, यानी कि 60 प्रतिशत माइनस पैंतीस प्रतिशत बराबर हमारा क्या आएगा, ये हमारा 40 है और 35 माइनस का है तो 40 की तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, 40 प्लस 35 हो जाएगा। इतना आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं 60 में से अगर 35 माइनस करें तो हमारा कितना आएगा, हमारा आएगा 25 प्रतिशत, ठीक है। और दूसरा 40 में अगर 35 ऐड करें तो हमारा कितना आएगा, पिचहत्तर, यानी कि हमें 25 प्रतिशत की वैल्यू मिल गई है, कितनी है, पिचहत्तर। अगर मैं एक प्रतिशत की वैल्यू निकालूं तो मेरा कितना आएगा, पिचहत्तर डिवाइडेड बाई पच्चीस। और मुझे निकालना क्या है, परीक्षा के अधिकतम अंक, यानी कि सौ प्रतिशत की वैल्यू। तो सौ प्रतिशत की वैल्यू कैसे निकालूंगा, सौ से मल्टीप्लाई कर दूंगा। पच्चीस से काटा पच्चीस दिया पिचहत्तर और तीन की मल्टीप्लाई सौ से करूँगा तो मेरा कितना आ जाएगा, तीन सौ आ जाएगा। यानी कि मेरी परीक्षा के अधिकतम अंक कितने थे, तीन सौ थे। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन क्या कहता है कि एक विद्यार्थी किसी परीक्षा में छत्तीस प्रतिशत अंक लाता है और पचपन अंक से फेल हो जाता है, जबकि एक दूसरा विद्यार्थी इकहत्तर प्रतिशत अंक लाता है और पास होने के लिए आवश्यक अंक से पंद्रह अंक अधिक प्राप्त करता है। परीक्षा में अधिकतम अंक क्या है? सेम वही सवाल है जो हमने अभी किया था। क्या कह रहा है कि एक विद्यार्थी परीक्षा में छत्तीस प्रतिशत अंक लाता है, यानी छत्तीस प्रतिशत अंक उसने प्राप्त कर लिए, लेकिन वो पचपन अंकों से फेल हो जाता है, यानी कि उसे पचपन अंक कम मिलते हैं। तो हम उसे पचपन अंक अगर और दे दें तो वो पास हो जाएगा। इतना समझ आ गया होगा। दूसरा क्या दे रखा है, दूसरा दे रखा है कि एक दूसरा विद्यार्थी इकहत्तर प्रतिशत अंक लाता है। कितना लाता है, इकहत्तर प्रतिशत अंक लाता है और पास होने के लिए आवश्यक अंक से पंद्रह अंक अधिक प्राप्त करता है और वो पासिंग मार्क से पंद्रह अंक अधिक प्राप्त कर लेता है। अगर वो पंद्रह इससे ले लें, यानी पंद्रह इसमें से माइनस कर दें, तो क्या उसे पूरे पूरे पासिंग अंक मिल जाएंगे? ठीक है। अब इस कंडीशन में भी पूरे पूरे पासिंग अंक मिल रहे हैं और इसमें भी पूरे पूरे पासिंग मार्क मिल रहे हैं, तो दोनों को हमने बराबर रख लिया। अब हम क्या करेंगे, प्रतिशत वाली टर्म एक साइड और दूसरी टर्म एक साइड ले लेंगे। तो हम इकहत्तर प्रतिशत और ये छत्तीस इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा छत्तीस प्रतिशत बराबर पिचपन हमारा प्लस का है, ये पंद्रह इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस पंद्रह हो जाएगा। अगर इकहत्तर में से छत्तीस माइनस करें तो हमारा क्या आएगा, ग्यारह में से छः गया पाँच और छः में से तीन गया तीन, कितना आएगा पैंतीस प्रतिशत बराबर क्या आएगा, पिचपन में अगर पंद्रह जोड़ें, पिचपन और पाँच साठ, साठ और दस सत्तर, तो पैंतीस प्रतिशत की हमारे पास वैल्यू आ गई कितनी, सत्तर। अगर मैं निकालूं एक प्रतिशत की वैल्यू तो कितना आएगा, सत्तर डिवाइडेड बाई पैंतीस, और मुझे निकालना है कुल अंक यानी सौ प्रतिशत की वैल्यू, तो मैं सौ से क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई कर दूंगा। पैंतीस से काटा दो और दो की मल्टीप्लाई सौ से करूंगा तो मेरा कितना आ जाएगा, दो सौ। यानी परीक्षा के कुल अंक कितने हैं, दो सौ हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जिसमें हम कर रहे हैं प्रतिशत। ये हमारी क्लास नंबर चार है। इससे पहले हमारी तीन क्लास हो चुकी है, अगर आपने नहीं देखी है तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पहली तीन क्लास में हमने तैंतीस क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे, तो आज क्वेश्चन नंबर चौंतीस से स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपकी स्क्रीन पर कि किसी परीक्षा में दस प्रतिशत विद्यार्थी गणित में फेल होते हैं, बीस प्रतिशत अंग्रेजी में फेल होते हैं तथा पाँच प्रतिशत दोनों विषयों में फेल होते हैं, तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी कम से कम एक विषय में फेल होता है। हमें क्या दिया गया है कि विद्यार्थी दिए गए हैं कि गणित में कितने प्रतिशत फेल होते हैं, दस प्रतिशत। दूसरा दिया गया है अंग्रेजी, अंग्रेजी में कितने प्रतिशत फेल होते हैं, बीस प्रतिशत। और दोनों का भी प्रतिशत दिया गया है जो दोनों विषयों में फेल होते हैं वो कितना है, पाँच प्रतिशत। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हम डायग्राम मेथड से सोल्व करेंगे। डायग्राम मेथड क्या कहता है कि हमें अगर दो सब्जेक्ट दिए गए हैं तो हम दो सर्कल बना लेंगे, जिसमें से एक होगा हमारा गणित, दूसरा होगा हमारा अंग्रेजी, और जो हमारा बीच का पोर्शन होगा वो होगा दोनों। तो सबसे पहले हम जो दोनों का प्रतिशत है वो लिखेंगे। वो क्या दिया गया है हमें, पाँच प्रतिशत। तो मैं यहाँ पाँच नोट कर लेता हूँ। अब मुझे दिया गया है गणित का दस प्रतिशत, और मैं गणित का अगर पूरा सर्कल देखूँ तो पूरा सर्कल ये है जिसमें मैंने पाँच पहले लिख दिया है और टोटल मेरा है दस, तो मैं अगर पाँच और लिख दूँ तो गणित का मेरा कितना हो गया, दस प्रतिशत। अब मुझे दिया गया अंग्रेजी का कितना, बीस प्रतिशत। लेकिन मैं अगर अंग्रेजी का सर्कल देखूँ तो पाँच इसमें पहले से मौजूद है, यानी मुझे कितना और लिखना है, अगर मैं पंद्रह और लिख दूँ तो मेरा कितना हो जाएगा अंग्रेजी का, बीस प्रतिशत। अब मुझे कहा गया है कि मुझे कम से कम एक विषय में फेल विद्यार्थियों की प्रतिशत बताना है। तो ये अगर मैं ये देखूँ पाँच विद्यार्थी तो ये गणित में फेल हैं। अगर मैं ये पाँच देखूँ तो इनमें से कुछ गणित में और कुछ अंग्रेजी में फेल हैं। अगर मैं इसे पंद्रह को देखूँ तो ये अंग्रेजी में फेल हैं। तो कम से कम एक विषय यानी एक से ज़्यादा में भी फेल हो सकते हैं, लेकिन कम से कम एक विषय में कितने विद्यार्थी हो गए? पाँच प्रतिशत गणित वाले, पाँच प्रतिशत दोनों वाले, प्लस पंद्रह प्रतिशत अंग्रेजी वाले, यानी कितना हो गया? पंद्रह पाँच बीस और पाँच पच्चीस प्रतिशत। यानी कम से कम फेल विद्यार्थी कितने हैं? पच्चीस प्रतिशत। और यही मुझे निकालना था। इसी क्वेश्चन को एक अलग मेथड से कर सकते हैं। देखिए कैसे हमें दिया गया है कि दस प्रतिशत गणित में फेल होते हैं, तो गणित में फेल कितने हैं? दस प्रतिशत। दूसरा हमें दिया गया है कि अंग्रेजी में कितने फेल होते हैं? बीस प्रतिशत। तो मैं यहाँ नोट कर लूँगा बीस प्रतिशत। और दोनों विषयों में कितने दिए गए हैं मुझे? पाँच प्रतिशत। तो पहले मैं इन दोनों को ऐड करूँगा, तो दोनों को ऐड करने पर मेरे पास कितना आया? तीस प्रतिशत। ये मेरे हैं गणित और अंग्रेजी के। लेकिन इन दोनों में एक चीज़ कॉमन है, वो क्या है? वो हमें दिया गया कि पाँच प्रतिशत दोनों विषयों में फेल होते हैं, यानी कि वो पाँच प्रतिशत इसमें भी ऐड हो गया है और पाँच प्रतिशत इसमें भी ऐड हो गया। लेकिन हमें क्या करना है, एक पाँच को कैंसिल करना है। तो मैं क्या करूँगा, इसमें से वो पाँच प्रतिशत माइनस कर दूंगा, यानी जो भी संख्या हमें दोनों की दी होगी वो हम क्या कर देंगे, इसमें से माइनस कर देंगे। तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, कम से कम एक विद्यार्थी जो फेल है। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, पच्चीस प्रतिशत। और इस कंडीशन में भी हमारा आंसर क्या आ रहा है, पच्चीस प्रतिशत। जो आपको ठीक लगे वो आप मेथड अपनाइए, दोनों में आंसर क्या आएगा, सेम आएगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number पैंतीस आपकी स्क्रीन पर। किसी परीक्षा में पैंतालीस प्रतिशत विद्यार्थी गणित में फेल होते हैं, तीस प्रतिशत अंग्रेजी में फेल होते हैं तथा पंद्रह प्रतिशत दोनों विषयों में फेल होते हैं, तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में पास होते हैं? हमें दिया गया है कि गणित में कितने फेल होते हैं, गणित में फेल विद्यार्थियों की संख्या दी गई है पैंतालीस प्रतिशत। दूसरा दिया गया है कि अंग्रेजी में, अंग्रेजी में कितने फेल होते हैं, तीस प्रतिशत, और दोनों में कितने फेल होते हैं वो है पंद्रह प्रतिशत। अब हमें क्या करना है, डायग्राम मेथड से देखते हैं। पहले एक डायग्राम बनाते हैं। ये हमारा क्या है, गणित है, ये हमारा क्या है, अंग्रेजी है, और ये हमारा दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो हमें दिया गया है दोनों का प्रतिशत कितना है, पंद्रह प्रतिशत। अब हम लिखेंगे गणित का प्रतिशत, गणित दिया गया है पैंतालीस और गणित का सर्कल देखूँ तो पंद्रह पहले से नोट हो गया है, तो हमें कितना लिखना होगा इसमें, तीस प्रतिशत। अब गणित का कितना हो गया, पैंतालीस प्रतिशत। अंग्रेजी में दिया है तीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत पहले लिख दिया गया है, पंद्रह और लिख दूँ तो कितना हो गया अंग्रेजी का पूरा, तीस प्रतिशत। इन सबको ऐड कर लेते हैं, कितना आएगा, तीस प्लस पंद्रह प्लस पंद्रह कितना हो गया, पंद्रह पंद्रह तीस और तीस कितना हो गया, साठ प्रतिशत। ये साठ प्रतिशत क्या आया है हमारा, ये आए हैं फेल विद्यार्थियों का प्रतिशत। लेकिन हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषयों में पास होते हैं। तो कुल विद्यार्थी हमारे पास कितने हैं, कुल है हमारे पास है सौ प्रतिशत, ठीक है। उसमें से फेल कितने हुए, साठ प्रतिशत। तो अगर ये साठ प्रतिशत सौ में से मैं माइनस कर दूं तो हमारे पास क्या आ जाएंगे, पास विद्यार्थी, जो कि हमें निकालना था, यानी हमारा आंसर क्या आ जाएगा, चालीस प्रतिशत। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसे देखते हैं दूसरे मेथड से। दूसरे मेथड में कैसे करते हैं, हमें दिया गया है फेल विद्यार्थियों की संख्या कितना, गणित के अंदर दिया गया है पैंतालीस प्रतिशत, अंग्रेजी में दिया है तीस प्रतिशत। इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच, चार और तीन सात, पिचहत्तर प्रतिशत। अब हमें दिया गया है दोनों का प्रतिशत, तो दोनों का प्रतिशत हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तो हमारा क्या आ जाएगा, साठ प्रतिशत। ये साठ प्रतिशत क्या आया हमारा, फेल विद्यार्थियों की संख्या। हमें निकालना है पास विद्यार्थियों की संख्या, वो क्या आ जाएगी हमारा, अगर सौ प्रतिशत में से फेल विद्यार्थियों की संख्या माइनस कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगी, पास विद्यार्थियों की संख्या, यानी कि क्या आ जाएगी, चालीस प्रतिशत, जो कि हमारा क्या है, आंसर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपकी स्क्रीन पर, किसी भिन्न का अंश दो सौ प्रतिशत बढ़ा दिया जाए और हर को तीन सौ प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो भिन्न ग्यारह बटा बारह हो जाती है। प्रारंभिक भिन्न क्या है? हमें क्या दिया गया है कि कोई भिन्न दी गई है, भिन्न हमारा क्या होता है, भिन्न में हमारा ऊपर की तरफ होता है अंश और नीचे की तरफ होता है हर, ये हमारी क्या होती है, भिन्न होती है। तो हमें क्या दिया गया है कि भिन्न का जो अंश है वो दो सौ प्रतिशत बढ़ा दिया गया। हम अंश को मान लेते हैं सौ प्रतिशत और हर को भी मान लेते हैं सौ प्रतिशत। अब इसे क्या किया गया है, हमारा जो अंश है उसे दो सौ प्रतिशत बढ़ा दिया गया है, यानी इस सौ प्रतिशत मेरा पहले था, दो सौ प्रतिशत बढ़ा दिया तो मैंने क्या कर दिया, दो सौ प्रतिशत ऐड कर दिया। और हमारा जो हर है उसे क्या कर दिया गया है, तीन सौ प्रतिशत बढ़ा दिया गया है, यानी इसमें मैं क्या कर दूँ ऐड तीन सौ प्रतिशत। अगर ये दो सौ प्रतिशत और ये तीन सौ प्रतिशत बढ़ा दें तो हमारी भिन्न क्या हो जाती है, हमारी भिन्न हो जाती है ग्यारह बटा बारह। और हमारी भिन्न यहाँ क्या है, सौ प्लस दो सौ, यहाँ मैं एक्स लिख दूँगा और यहाँ मैं वाई, क्योंकि मेरी भिन्न क्या होती है, एक्स बटा वाई की फॉर्म में होती है। तो ये मेरा कितना आ जाएगा, तीन सौ प्रतिशत, और ये मेरा नीचे कितना आ गया, चार सौ प्रतिशत। बाहर मेरा क्या पड़ा है, यहाँ एक्स है और यहाँ वाई है, बराबर कितना है, ग्यारह बटा बारह। यहाँ से मैं अगर एक्स और प्रतिशत से प्रतिशत कट कर दूँ, दो जीरो से दो जीरो, एक्स बटा वाई अगर लिखूँ तो इस तरह मेरे पास है ग्यारह बटा बारह, ये तीन बटा चार गुणा में इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, रकम पलट जाएगी, यानी चार बटा तीन हो जाएगा। चार से अगर कट करूँ तो तीन आएगा और मल्टीप्लाई करूँ तो ऊपर मेरा ग्यारह है, नीचे तीन इंटू तीन है तो क्या आ जाएगा नौ, यानी मेरी एक्स बटा वाई यानी कि मेरी जो भिन्न थी वो क्या थी, ग्यारह बटा नौ थी, जो कि मेरा आंसर है। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number सैंतीस आपकी स्क्रीन पर कि 30% अम्लीय द्रव की 12 लीटर मात्रा में से कितना लीटर पानी निकालें ताकि वह 40% अम्लीय द्रव बन जाए। हमें एक अम्लीय द्रव का मिश्रण दिया गया है जिसमें अम्ल है और पानी है। तो हम लिख लेते हैं सबसे पहले मात्रा यहाँ पर अम्ल और पानी, ठीक है। तो हमारा पहली कंडीशन हमें दी गई है, क्या दिया गया है कि 30% अम्लीय द्रव है। 30% का मतलब क्या है कि 30 बटा सौ, अगर मैं कट करूँ तो मेरा कितना आएगा तीन बटा दस, यानी कि मेरी टोटल वैल्यू है वो कितनी है, दस है, और उसमें से तीन मेरा क्या है, अम्ल है। अगर तीन मेरा अम्ल है तो मेरा पानी कितना बच जाएगा, दस में से तीन माइनस कर दूँ तो सात मेरा क्या होगा, पानी होगा, ठीक है। अब अम्ल की जगह मैं लिख देता हूँ तीन, क्योंकि मेरा अम्ल कितना है तीन है और मेरा पानी कितना है सात है, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या दी गई है कि कितना पानी निकालें ताकि चालीस प्रतिशत अम्लीय द्रव बन जाए। चालीस प्रतिशत का मतलब चालीस बटा सौ, तो क्या आएगा दो बटा पाँच। अगर मैं इसे देखूं तो मेरा टोटल वैल्यू कितनी है, पाँच है, जिसमें से मेरा दो क्या है, अम्ल है, तो मेरा तीन क्या आ जाएगा, पानी आ जाएगा। यानी मेरा अम्ल कितना है, दो है, और मेरा पानी कितना है, तीन है। अब हमें क्या दिया गया है कि पानी निकालना है, यानी हमारा जो अम्ल पहले था वो उतना ही रहेगा। जैसे मेरे पास में आप मान लीजिए कि एक दूध है और प्लस पानी है, दूध और पानी का ग्यारह लीटर का मिश्रण है जिसमें पाँच लीटर दूध है और छः लीटर अगर पानी है, और मुझे पानी ऐड करना है तो मैं क्या करूँगा, दो लीटर पानी ऐड करना है तो मैं पानी में ऐड करूँगा, यानी मेरा पानी कितना हो जाएगा आठ, लेकिन मेरा दूध कितना रहेगा, पाँच लीटर ही रहेगा। ठीक वैसे ही इस कंडीशन में हमें क्या दिए गए कि पानी निकालना है, अम्ल पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी वो दोनों कंडीशन में क्या होगा, सेम होगा। लेकिन हमारे पास यहाँ तीन है और यहाँ दो है, तो हमारी अम्ल की वैल्यू बराबर नहीं है, तो हमें पहले क्या करेंगे, सबसे पहले अम्ल की वैल्यू बराबर करेंगे। यानी अगर मैं इसे दो से मल्टीप्लाई कर दूँ और इसे तीन से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये मेरा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, और ये भी मेरा कितना हो जाएगा, छः, यानी मेरी अम्ल की वैल्यू बराबर आ गई। अब यहाँ मैंने दो से मल्टीप्लाई की है तो यहाँ भी क्या करनी पड़ेगी, दो से मल्टीप्लाई। यहाँ तीन से मल्टीप्लाई की है तो यहाँ भी क्या करनी होगी, तीन से मल्टीप्लाई, यानी ये मेरा कितना हो गया चौदह और ये मेरा कितना हो गया नौ, ठीक है। अब हमें क्या पूछा है कि कितना लीटर पानी निकालें।
यानी पहले हमारे पास है टोटल मिश्रण कितना था, बारह लीटर, लेकिन हमारे पास यहाँ कितना मिश्रण है, छः हमारा अम्ल है और चौदह हमारा पानी है, यानी टोटल कितना है हमारा बीस लीटर। और हमें दिया क्या है इस बीस लीटर की वैल्यू की बारह लीटर, यानी बीस की वैल्यू हमारी बारह है। अगर एक की वैल्यू निकालूं तो बारह बटा बीस, और हमें पूछा है कितना पानी निकालना है, यानी पहले अगर चौदह पानी था अब नौ बच गया तो कितना पानी निकाल दिया, पाँच। तो पाँच की वैल्यू निकालने के लिए क्या करूँगा मैं, पाँच से मल्टीप्लाई, यानी पाँच चौके बीस और चार तीय बारह, तो हमारा आंसर क्या आ गया, तीन लीटर, यानी तीन लीटर पानी की मात्रा हमें निकालनी पड़ेगी, जिससे हमारा अम्लीय द्रव तीस प्रतिशत से चालीस प्रतिशत हो जाएगा। ये था बिल्कुल बेसिक मेथड। अब इसे करते हैं एक शॉर्ट ट्रिक से, चलिए देखते हैं। शॉर्ट ट्रिक हमारी क्या है, हमारे पास एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला क्या है कि M one V one is equal to M two V two. इसे आप कुछ भी लिख सकते हैं, X one X two X two Y two कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया M one V one is equal to M two V two. ये हमारी है पहली कंडीशन और ये हमारी है दूसरी कंडीशन। चलिए देखते हैं कैसे कि हमें दिया गया है तीस प्रतिशत अम्लीय द्रव, इसमें एक हमारा अम्ल होगा, यानी वो चीज़ होगी जो हम चेंज नहीं कर रहे हैं। क्वेश्चन में हम क्या कर रहे हैं, पानी निकाल रहे हैं, यानी पानी चेंज कर रहे हैं, तो हम पानी नहीं लेंगे, जो चेंज नहीं कर रहे हैं वो लेंगे। अगर ये हमारा अम्ल है तो ये भी हमारा क्या होगा, अम्ल होगा। दूसरा हमारा क्या है, ये हमारा होगा वजन या मात्रा, यानी कितना लीटर हमारे पास मात्रा है, और ये हमारा क्या होगा, ये भी हमारा होगा मात्रा। ठीक है, अब हम पुट करते हैं कि पहली कंडीशन में हमारे पास अम्ल क्या है, हमारा अम्लीय द्रव है तीस प्रतिशत, तो मैं यहाँ लिख लूँगा तीस प्रतिशत इंटू, और पहली कंडीशन में हमारे पास मात्रा कितनी दी गई है, बारह लीटर, यानी मैं क्या नोट कर लूँगा, बारह लीटर। दूसरी कंडीशन में हमें क्या दिया गया है कि कितना पानी निकालें ताकि अम्ल चालीस प्रतिशत हो जाए, यानी अम्ल की वैल्यू हमें कितनी दी गई है, चालीस प्रतिशत इंटू हमारी मात्रा कितनी है वो हमें पता नहीं है, लेकिन वो मात्रा हमें क्या करनी है, निकालनी है, किसमें से, बारह लीटर में से। इस बारह लीटर में से निकालनी है, कितनी निकालनी है ये हमें ज्ञात करना है। तो इसे मैं क्या लिख दूँ, हम मान लेते हैं कि बारह में से एक्स लीटर हमें निकालना है। I hope इतना आपको समझ आ गया होगा। चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। percentage से percentage कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, चार से अब हमारे पास क्या आ गया, बारह इंटू तीन यानी कितना आ गया, छत्तीस आ गया, और बराबर में हमारा क्या है, चार की मल्टीप्लाई बारह से करूँगा तो अड़तालीस आएगा, और माइनस का कितना आएगा, चार एक्स आएगा। अब मैं इस चार एक्स को इस तरफ ले आता हूँ, ये प्लस का हो जाएगा, और यहाँ मेरा अड़तालीस है और ये छत्तीस इस तरफ जाकर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो अड़तालीस में से अगर छत्तीस माइनस करूँ तो मेरा कितना आएगा, आठ में से छः गया दो, चार में से तीन गया एक, और यहाँ मेरा क्या है, चार एक्स है। मैं एक्स की अगर वैल्यू निकालूँ तो मेरा कितना आ जाएगा, बारह डिवाइडेड बाई फोर, यानी कि कितना आ जाएगा एक्स मेरा तीन लीटर, जो कि मेरा आंसर है। यानी हमें तीन लीटर मात्रा निकालनी होगी। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन कहता है कि नमक और पानी के घोल में भी पाँच प्रतिशत नमक है, बीस किलोग्राम पानी वाष्पित होने पर इसमें पंद्रह प्रतिशत नमक रह जाता है। घोल की प्रारंभिक मात्रा ज्ञात करनी है। हम क्या करेंगे, शॉर्ट ट्रिक से चलेंगे, यानी M one V one is equal to M two V two. तो हमारा एम वन क्या है, हमें वो चीज़ लेनी है जो चेंज नहीं हो रही है। अब हमें दिया है नमक और पानी, तो हमारा पानी तो वाष्पित हो रहा है लेकिन नमक हमारा चेंज नहीं हो रहा है। तो पहली कंडीशन में हमारे पास नमक दे रखा है कितना, पाँच प्रतिशत नमक है, और बीस किलोग्राम पानी वाष्पित होने पर इसमें पंद्रह प्रतिशत नमक रह जाता है। यानी कि हमारा जो पहली कंडीशन के अंदर हमें टोटल मात्रा नहीं दी गई है तो हम क्या कर लेंगे, उसे x मान लेंगे। और दूसरी कंडीशन में हमारा नमक कितना कह रहा है कि पंद्रह प्रतिशत नमक रह जाता है, यानी कि नमक की वैल्यू क्या होगी, पंद्रह प्रतिशत। और हमें घोल की मात्रा क्या दी गई है कि बीस किलोग्राम पानी वाष्पित हो जाता है, यानी पहले हमारे पास x था और x में से कितना वाष्पित हो गया, बीस किलोग्राम, यानी x minus बीस। अब इसे सोल्व करते हैं, प्रतिशत से प्रतिशत कैंसिल करते हैं, पाँच से अगर काटा तो ये कितना आ गया, तीन आ गया, यानी x बराबर कितना आ गया, तीन की मल्टीप्लाई करूँगा तो तीन एक्स और माइनस का बीस दिया साठ। अब मेरा तीन एक्स है और ये x है, मैं x को इस तरफ ले आता हूँ और साठ को इस तरफ ले आता हूँ तो मेरा क्या हो जाएगा, साठ बराबर हो जाएगा तीन एक्स में से x जाएगा तो कितना बचेगा, दो एक्स, यानी x मेरा कितना आ गया, साठ डिवाइडेड बाई टू, यानी कि कितना आ गया, तीस आ गया, जो कि मेरा क्या है, आंसर है। यानी मेरा प्रारंभिक घोल की मात्रा कितनी थी, तीस लीटर थी, जिसमें से मेरा बीस लीटर क्या हो गया, वाष्पित हो गया। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number उनतालीस आपकी स्क्रीन पर कि चावल के मूल्य में 25 परसेंट की वृद्धि होने के कारण कोई खरीदार चार सौ रुपये में चार किलोग्राम कम चावल खरीदता है। चावल की बढ़ी हुई कीमत तथा प्रारंभिक कीमत क्रमशः क्या है। हमें दोनों कीमत बतानी है कि पहले क्या थी और अब क्या है। तो हमें दिया गया है कि चावल के मूल्य में 25 परसेंट की वृद्धि हो गई, यानी हम मान लेते हैं कि पहले हमारा चावल चावल का मूल्य था सौ रुपये, इसमें वृद्धि हो गई, कितनी हो गई, पच्चीस प्रतिशत की, और सौ का पच्चीस प्रतिशत कितना होता है हमारा, पच्चीस होता है। यानी पहले जो चीज़ हमारी सौ थी वो पच्चीस बढ़कर कितनी हो गई, एक सौ पच्चीस हो गई है। तो अब ये क्या कह रहा है कि इसके कारण खरीदार चार सौ रुपये में चार किलोग्राम कम चावल खरीद रहा है, यानी कि वृद्धि कितनी हुई है? पच्चीस की। तो अगर हम सेम मूल्य हमें लाना हो तो कितने कमी करनी पड़ेगी हमें? पच्चीस की, यानी खपत में कमी करनी पड़ेगी कितनी? पच्चीस की। कितने पर? एक सौ पच्चीस पर, क्योंकि एक सौ पच्चीस में से अगर पच्चीस कटाएँगे तो ही हमारा सेम मूल्य आएगा पच्चीस, यानी हमें खपत में कमी करनी होगी कितनी? पच्चीस रुपये की। कितने रुपए में से? एक सौ पच्चीस रुपये में से। इसे सोल्व करते हैं, पच्चीस से अगर इसे काटा, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, यानी पहले हम अगर पाँच किलोग्राम खरीद रहे थे तो अब हमें एक कम, यानी कि कितना खरीदना होगा? चार किलोग्राम, यानी कि चार बटा पाँच। ये मेरी क्या थी? प्रारंभिक खपत थी, और अब ये क्या है? नई खपत है, क्योंकि मेरा मूल्य इंक्रीज हो गया तो मुझे कम खरीदना पड़ेगा। पहले मैं पाँच किलोग्राम खरीद रहा था, अब खरीद रहा हूँ चार किलोग्राम, तो कितना कम खरीद रहा हूँ? एक किलोग्राम। लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वो चार किलोग्राम कम खरीद रहा है, यानी इस एक की वैल्यू क्या है? चार है। तो मेरी इस पाँच की वैल्यू क्या होगी? पाँच इंटू चार यानी क्या होगी? बीस किलोग्राम। और अगर मैं इस चार की वैल्यू निकालूं तो क्या होगी कि चार इंटू चार यानी कि सोलह किलोग्राम। यानी पहले मैं अगर बीस किलोग्राम खरीद रहा था तो अब कितना खरीद रहा हूँ? सोलह किलोग्राम। और मेरे पास पैसे कितने हैं? मेरे पास अमाउंट हर बार सेम है चार सौ रुपये। यानी अगर मैं पहले चार सौ रुपये से बीस किलोग्राम खरीद रहा तो था तो मेरा रेट क्या होगा? जीरो से जीरो, दो से काटा तो कितना आया? बीस रुपये पर केजी। ये क्या आ गया मेरा प्रारंभिक प्रारंभिक रेट आ गया। लेकिन मुझे क्या दोनों रेट निकालने हैं, लेकिन मेरे पास देखो पैसे कितने हैं? चार सौ, लेकिन अब मैं कितना खरीद रहा हूँ? सोलह किलोग्राम। ठीक है, तो इसे काटा, चार से अगर काटा तो सौ, चार से अगर काटा तो चार, और चार से फिर से काटा तो कितना आया? पच्चीस, यानी पच्चीस रुपये पर किलोग्राम। ये क्या है? मेरी नई कीमत है जो कि बढ़ गई है। तो हमारा जो भी आंसर होगा आप टिक कर सकते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलिए देखते हैं next question. Next question, question number चालीस आपकी स्क्रीन पर। हाल ही के सर्वेक्षण में चालीस प्रतिशत घरों में दो या दो से अधिक लोग पाए गए। जिन घरों में सिर्फ एक व्यक्ति है उनमें से पच्चीस प्रतिशत घरों में सिर्फ एक पुरुष है, तो कितने प्रतिशत घरों में सिर्फ एक औरत है? क्या निकालना है? सिर्फ एक औरत है। हमें क्या दिया गया है कि चालीस प्रतिशत घरों में दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक दो या दो से अधिक कितने घरों में है? चालीस प्रतिशत घरों में। तो एक व्यक्ति कितने घरों में होगा? सौ में से अगर चालीस माइनस कर दें तो कितने घरों में होगा? साठ प्रतिशत। अब मैं इस चालीस प्रतिशत को अगर चालीस ही मान लूँ और साठ प्रतिशत को कुल साठ ही मान लूँ तो कोई दिक्कत है? नहीं है। तो चलिए आगे क्या कहता है कि जिन घरों में एक व्यक्ति है उसमें पच्चीस प्रतिशत घरों में सिर्फ एक पुरुष है, यानी एक व्यक्ति कितने घरों में है? साठ घरों में। अगर साठ घरों में एक व्यक्ति है तो उसमें से कितने पुरुष हैं? पच्चीस प्रतिशत, यानी पच्चीस बटा सौ। काटा कितना आया? चार, और चार से इसे काटा तो कितना आ गया? पंद्रह। यानी कि पंद्रह क्या है? पुरुष हैं, सिर्फ एक पुरुष है जिस घर में। हमें निकालना क्या है कि कितने प्रतिशत घरों में सिर्फ एक औरत है। तो कितने घरों में? हमारे पास टोटल साठ प्रतिशत है, इसमें से पंद्रह हमारे क्या हैं? पुरुष हैं। तो औरत कितने घरों में बचेगी? हमारा पैंतालीस प्रतिशत घरों में, जो कि हमारा क्या होगा? आंसर होगा। एक बार फिर से देख लीजिए, हमें क्या दिया गया है कि दो या दो से अधिक घर हैं, उन, उनकी संख्या कितनी है? चालीस प्रतिशत। हमने मान लिया चालीस। एक व्यक्ति जिस घर में है वो क्या बच गए? साठ प्रतिशत। अब हमें दिया गया है कि एक व्यक्ति वाले घरों में पच्चीस प्रतिशत क्या है? पुरुष हैं। यानी जो साठ व्यक्ति हमारे एक घरों में रहते थे उसमें से क्या है? पच्चीस प्रतिशत पुरुष हैं। तो पच्चीस प्रतिशत कितना हो गया? पंद्रह। यानी उन साठ में से कितने पुरुष हैं? पंद्रह पुरुष हैं। तो हमारी औरतें कितनी होगी? तो साठ माइनस पंद्रह यानी पैंतालीस होगी। I hope आपको समझ आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।